चलो तो अब हम बेटा आज के सेशन में चालू करेंगे Chemical Kinetics. ठीक है जी, पहले मैं हाफ एन आवर में आपको सब फॉर्मूले रिवाइज करवा रहा हूँ। ठीक है, फैराडे लॉ में प्रॉब्लम होता है, क्लियर कर देना बिल्कुल बेटा। आप सोमिक उस पर डाउट पूछो और मैं आपको पूरा जवाब दे दूंगा। फैराडे लॉ से सिंपल कोई चीज़ नहीं है। ठीक है, why fear when JH sir is here, आपको डरने की ज़रूरत ही नहीं। आप मुझसे दो चार पाँच क्वेश्चन जो भी आपके डाउट हो आप लिख के पूछना, मैं तुरंत आपको उस चीज़ को क्लियर कर दूँगा। अब देखो Chemical Kinetics में बेटा हमें तीन चीज़ों को पढ़ना है। सबसे पहला पार्ट पढ़ना होता है हमें रेट ऑफ रिएक्शन, ठीक है, जिसे हम आर से डिनोट करते हैं बेटा। ठीक है, और सीधे सीधे हमारा इसका एक्सप्रेशन होता है plus minus one by mu I. अब साइंटिफिक वे में रिवीजन कराऊंगा बच्चा मैं इसका, D I by D T, है ना, बिल्कुल सिंपल वे में, मज़ा आ जाएगा आप सभी को, गारंटी है मेरी। ठीक है, तो ये है एक्सप्रेशन बेटा रेट ऑफ रिएक्शन का। अब इसमें क्या क्या है, ये टर्म्स क्या क्या लिख दी मैंने। प्लस रिप्रेजेंट करता है किसको बच्चा, प्रोडक्ट को। माइनस रिप्रेजेंट करता है बच्चा रिएक्टेंट को। म्यू आई, ठीक है ना, अच्छी चल रही पढ़ाई, हाँ बेटा, है ना। म्यू आई जो है बेटा वो स्टोइचियोमेट्रिक कोफिशिएंट है। D square bracket I is change in concentration और डी टी जो है बच्चा वो चेंज इन टाइम। ये है कहानी। तो अगर हमारे पास कोई रिएक्शन हो बच्चा two A plus three B gives five C, तो अगर आपको इसका रेट ऑफ रिएक्शन का एक्सप्रेशन लिखना हो तो it is R equals to one by two minus of D A by D T, ठीक है, and it will be equals to one by three minus of D B by D T, ठीक है ना, और that will be equals to one by five plus D C by D T, है ना। अब ये माइनस प्लस क्यों करते हैं बेटा, क्योंकि रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन है ना, लास्ट टू मंथ्स स्ट्रेटजी बेटा यही है जो आप अभी कर रहे हो। एफ टी आर कोर्स को अच्छे ढंग से करो, बिल्कुल अच्छे ढंग से, ठीक है। और अगर इसके बाद आपके पास जान बच जाती है तो अदरवाइज मत लेना, हमने V M T S test series चालू कर दी है, वो भी ले सकते हो। और थोड़ी सी जान है कि नहीं मुझे तो डॉक्टर बनना ही है, कुछ भी हो जाए, माँ कसम इस बार सिलेक्शन निकालना ही है, तो एक पी आर सी है बेटा परफेक्ट रिवीजन कोर्स, उसमें मैंने इनऑर्गेनिक पढ़ाई है, यहाँ मैं फिजिकल पढ़ा रहा हूँ और उसमें डेप्थ में चला है बेटा, है ना। ये तो एक महीने का कोर्स था, इसमें हमारा मेन फोकस था कि आपको जस्ट फॉर्मूले, फाइनल टच रिवीजन का मतलब ही होता है बेटा ना, आप फाइनल रिवीजन कैसे करते हो घर में, आप खुद सोचिए, कोर्स के नाम से ही आपको इंडिकेट हो जाएगा। घर में हम फाइनल रिवीजन कैसे करते हैं भैया, सीधे केवल आखिरी में फॉर्मूले पढ़ते हैं और बीस पच्चीस क्वेश्चंस लगाते हैं, यही होता है। तो फाइनल टच रिवीजन में वो हो रहा है, है ना। पीआरसी है परफेक्ट रिवीजन, परफेक्ट रिवीजन में एक एक चीज़ पूरी डेप्थ में पढ़ाई गई है, पूरी बड़ी बड़ी शीटें आपको दी गई है बेटा। तो आप फाइनल अगर आपको आखिरी के दो मंथ की स्ट्रेटजी चाहिए तो सबसे पहले अपना टाइम टेबल फिक्स कर लीजिए कि भैया अब मुझे कम से कम पंद्रह घंटे तो पढ़ना ही है, है ना, क्योंकि अगर हमने ये दो महीने झोंक डाले साठ दिन पंद्रह घंटे नौ सौ घंटे, तो हो सकता है हम सीधे, ठीक है ना, डॉक्टर ही बने, है ना। वी एम टी एस नहीं ले सकते हैं क्योंकि एफ टी आर और V M T S same date को है, कैसे, कोई बात नहीं बेटा, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। पी आर सी को आप फॉलो कर सकते हो। Rate of reaction for all reactants and product is same, बेटा गलत है ये स्टेटमेंट, ठीक है ना। हाँ मतलब रेट ऑफ रिएक्शन बोला है, बिल्कुल सही है, ठीक है। चलो तो मैं भी एक सेशन ले लूँगा बेटा, आपका कोई दिक्कत नहीं, एक लाइव सेशन लूँगा जल्दी ही, उसमें सब स्ट्रेटजीज बताऊँगा, ठीक है ना। वैसे आज आकांक्षा मैम का लाइव सेशन है, आप इस क्लास के बाद उन्हें मतलब वो तो रिकॉर्डेड भी हो जाएगा, यूट्यूब पे आ ही जाएगा बेटा, आप उसे ज़रूर देखें। और बाकी हम लोग तो आपके साथ हैं ही बेटा, आपको जवाब देते चलेंगे। अब इसमें मेरे को ये बताना है बेटा कि minus D A by D T का माइनस क्यों डाला है, क्योंकि रिएक्टेंट्स का है ना, वेरी गुड बेटा, है ना, रिएक्ट तो I hope क्या नाम है बेटा सत्यम, मज़ा आ रहा होगा पीआरसी में भी, है ना। इनऑर्गेनिक तो मैंने झमाझम करा दी उसमें, अगर आपने पूरी देख ली हो अभी तक तो। तो माइनस क्यों लगाते हैं बेटा रिएक्टेंट के लिए, क्योंकि रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन टाइम के साथ कम होता है, ठीक है। और प्रोडक्ट के लिए प्लस क्यों लगाते हैं बेटा, क्योंकि प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन टाइम के साथ बढ़ता है, ठीक है। और आप बेटा ऐसे मुझे नाम से याद नहीं है, आपने अगर टेक्स्ट में बात करी होगी, ठीक है। तो R equals to R A by two equals to R B by three और equals to R C by five, है ना। R A is rate of A, R B is rate of B, R C is rate of C. ध्यान देना बच्चा, ठीक है ना। रिएक्टम खत्म होते जा रहा है, बिल्कुल सही है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान देने लायक ये बेटा, आर ए अलग चीज़ होती है बेटा और रेट ऑफ रिएक्शन अलग चीज़ होती है, ठीक है ना। दोनों सेम तब होंगे जब सभी रिएक्टेंट और प्रोडक्ट का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट वन होता है। इसके ऊपर एक क्वेश्चन पूरी तरह से आने का चांस रहता है बेटा, ठीक है ना। और उसमें मैंने जो देखा है बेटा, है ना, तो इनऑर्गेनिक को सर आपने पीआरसी में फोड़ दिया है बेटा, थैंक यू वेरी मच, ठीक है ना। तो एक क्वेश्चन आने का पूरा पूरा चांस रहता है आपका, और उसमें बच्चा नॉर्मली मिस्टेक करता है बच्चा, ठीक है ना। तो ये मिस्टेक ना करें, ठीक है ना। रेट ऑफ रिएक्शन के लिए मुझे कंप्लीट बैलेंस इक्वेशन का पता होना जरूरी होता है बच्चा, जबकि रेट ऑफ डिसअपीयरेंस या अपीयरेंस के लिए मुझे कभी भी रेट ऑफ डिसअपीयरेंस या अपीयरेंस के लिए, है ना, हम इसे minus D A by D T को रेट ऑफ ए भी बोल सकते हैं, rate of disappearance of A भी बोल सकते हैं, rate of consumption of A भी बोल सकते हैं, और R C D C by D T को हम रेट ऑफ सी भी बोल सकते हैं बेटा, rate of production of C भी बोल सकते हैं, as well as rate of आपका फॉर्मेशन ऑफ सी भी बोल सकते हैं, rate of appearance of C भी बोल सकते हैं। इतने सारे नाम। रेट ऑफ अपीयरेंस या डिसअपीयरेंस के लिए कभी भी, है ना, ध्यान देना, रेट ऑफ अपीयरेंस या डिसअपीयरेंस के लिए कभी भी आपको स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती है बच्चा, ठीक है ना, ठीक है। ये स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, बट रेट ऑफ रिएक्शन के लिए हमें हमेशा स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है। ये चीज़ आपको हमेशा अपने माइंड में रखनी है, फिक्स रखनी है, इससे आपके क्वेश्चंस है ना कभी भी गलत नहीं होंगे, ठीक है ना। और यूनिट की बात करें बेटा, रेट ऑफ रिएक्शन की यूनिट की क्या हो जाएगी यूनिट इसकी, तो इसकी यूनिट अगर आप गैशियस रिएक्शन मतलब एक्वस फेज की रिएक्शन के लिए करोगे तो मोलर पर टाइम है ना, this is for aqueous phase reaction. और अगर गैशियस रिएक्शन होगी तो एटीएम पर टाइम है ना, अगर गैशियस रिएक्शन है तो, ठीक है। दोनों के बीच का रिलेशन भी इंपॉर्टेंट है, कभी कन्वर्जन हमसे पूछ सकता है। तो आप सभी को पता है बेटा, गैस होगी तो आइडियल गैस मानोगे, और आइडियल गैस मानोगे तो P V equals to N R T, और अगर P V equals to N R T है तो P equals to N by V into R T, है ना। एन बाय वी ही क्या होता है बच्चा हमारा, कंसंट्रेशन होता है, ठीक है ना। तो इसलिए हम P इक्वल्स टू क्या बोल देंगे, सी आर टी, इसलिए P will be equals to हम बोलेंगे सी आर टी, ठीक है। ये आपके आपका केमिकल इक्विलिब्रियम में भी जरूरत पड़ता है। हमने K P equal to K C R T की पावर डेल्टा एन जी का डेरिवेशन भी यहीं से करा था। That's why I can see कि rate of reaction in terms of pressure is equals to rate of reaction in terms of concentration into क्या बेटा, आर टी। इस रिलेशन से आप इसे कन्वर्ट कर सकते हो। तो ये भी आपके लिए काफ़ी एक इम्पॉर्टेंट आपका फॉर्मूला है बेटा, ठीक है ना। और क्वेश्चंस तो अभी हम कर ही रहे हैं खूब सारे, क्वेश्चंस की चिंता ना करें, ठीक है। अब अगर हम बात करते हैं बेटा आगे क्या, ठीक है ना, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं वो पहले रिवाइज करवा दूँ। अगर जीरो ऑर्डर की रिएक्शन है तो जीरो ऑर्डर की रिएक्शन के लिए मुझे क्या क्या पता होना चाहिए, है ना। तीन फॉर्मूले। अगर रेट पूछेगा तो rate equal to rate constant होता है हमेशा, क्योंकि जीरो ऑर्डर की रिएक्शन की रेट कभी भी टाइम के साथ चेंज नहीं होती है। कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट पूछेगा बेटा तो A T equals to A naught minus K T, ठीक है जी। अगर इनका लाइफ टाइम पूछेगा, लाइफ टाइम का मतलब वो टाइम जिसमें हंड्रेड परसेंट रिएक्शन कंप्लीट हो जाती है, तो it is A naught by K. और अगर इनका हाफ लाइफ टाइम पूछेगा तो A naught by two K, ठीक है जी। ठीक, ये आपको चार फॉर्मूले जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए। यस नो लिखते चले बेटा, इंटरेक्ट नहीं करोगे तो मज़ा नहीं आएगा, है ना। तो यस नो प्लीज़ लिखते चले, मुझे भी अच्छा लगेगा, आपको भी अच्छा लगेगा, ठीक है। अब अगर हम बात करते हैं बेटा थोड़े से ग्राफ की, देखो एक जनरल फॉर्मूला है ना, मैं बता दूं आपको क्या ग्राफ यहाँ पर किस कौन कौन से ग्राफ हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो ग्राफ आपके जो नॉर्मली पूछे जाते हैं बच्चा, वो rate versus rate versus concentration, ठीक है ना। सेकेंड ग्राफ पूछा जाता है बेटा concentration of reactant versus time, और तीसरा ग्राफ पूछा जाता है बच्चा आपसे T half versus initial concentration. ये तीन ग्राफ हमारे इंपॉर्टेंट होते हैं। रेट वर्सेस कंसंट्रेशन का graph straight line parallel to concentration axis, क्योंकि रेट कंसंट्रेशन के ऊपर डिपेंड नहीं करी बेटा। थैंक यू वेरी मच, अच्छा लगता है थम्स अप डालते रहो, यस लिखते रहो। सी आर वर्सेस टी का ग्राफ बेटा straight line with negative slope, चालू होगा ए नॉट से, इस टाइम के बाद जीरो बेटा, है ना। हमसे नीट की एग्जाम में कलाकारी कर सकता है बेटा। मान लीजिए हमारा जीरो कंसंट्रेशन हो गया है दस मिनट पर, वो आपसे बहाने से बोले कि 12 मिनट पर कंसंट्रेशन बताओ, है ना, 12 मिनट पर, तो ध्यान देना 12 मिनट पर कंसंट्रेशन रिएक्टेंट का जीरो हो जाएगा, क्योंकि अगर आपने इस फॉर्मूले में गलती कर दी बेटा, बच्चों के दिमाग में ये होता है सीधे इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करते हैं तो फिर आपका नेगेटिव आंसर आ जाएगा। आपको पता होगा कंसंट्रेशन कभी नेगेटिव नहीं होता है ना। टी हंड्रेड परसेंट सिर्फ जीरो ऑर्डर के लिए डिफाइन होता है ना सर? नहीं बेटा, ये गलत स्टेटमेंट है। माइनस इन्फिनिटी से वन के बीच की कोई भी ऑर्डर, ठीक है ना, माइनस इन्फिनिटी से वन के बीच की कोई भी ऑर्डर के लिए डिफाइंड होता है टी लाइफ टाइम, ठीक है जी। बट एक बार आपकी रिएक्शन की ऑर्डर वन या उससे बड़ी हो गई, मतलब वन टू इन्फिनिटी, तब ये आपका डिफाइन होने वाला नहीं है, ठीक है। तो ये जी केवल जीरो ऑर्डर बोलोगे तो गलत हो जाएगा, बहाने से वो आपसे half order, one by three order बोले, नेगेटिव में माइनस टू ऑर्डर बोलते, सबके लिए डिफाइंड है। माइनस इन्फिनिटी से वन, वन के बाद वो कभी भी डिफाइन नहीं होता है। वेरी गुड बेटा, अंगूठे है ना, ज़्यादा मत करना, अंगूठा थक ना जाए, उतना ही करना है ना जिससे अंगूठा भी नहीं थके, है समझ रहे हो। चलो तो अब T half versus initial concentration की बात करें बेटा, टी हाफ और इनिशियल कंसंट्रेशन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो ये ग्राफ इस तरह का होगा। और अगर इसके स्लोप की बात करें बच्चा, टेन थीटा कभी कभी आ सकते हैं बेटा, थोड़ा सा टफ क्वेश्चन बनाना हो तो टेन थीटा की वैल्यू वन बाय टू के है ना, कि कभी आपसे बहाने से स्लोप दे दे बेटा, तो स्लोप से आपको किसकी वैल्यू पता पड़ जाएगी, के की वैल्यू, ठीक है। This is for zero order. और हमारे सिलेबस के लिए बेटा केवल जीरो और मोस्ट इंपॉर्टेंट तो फर्स्ट ही है, आप सबको भी पता है। तो हम फर्स्ट ऑर्डर पे 99% क्वेश्चन मिलेंगे, ये मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, ठीक है ना। फर्स्ट ऑर्डर में अगर हमसे रेट पूछ रहा है तो हमारा फॉर्मूला होगा R equals to K into A, अगर रेट पूछी बेटा। उसके अलावा दुनिया की जो चीज़ उसने पूछी तो K equals to one by T L N of A naught by A T से करोगे। केवल ये फॉर्मूला तब यूज होगा बेटा जब आपसे रेट पूछी गई हो, अदरवाइज हमेशा K equals to one by T L N of A naught by A T से ही करेंगे बच्चा, ठीक है ना। Good afternoon sir, I got late to, कोई बात नहीं बेटा, हम भी हो जाते हैं। कल मैं भी सात आठ मिनट लेट हो गया था, है ना, ट्रैफिक में फंस गया था। आप नेटवर्क में फंसे थे, मैं ट्रैफिक में फंस गया था। मेरे कॉलोनी के बाहर रोड बन रहे हैं बेटा, तो जाम लग गया था वहाँ पे थोड़ा सा, है ना। तो K equals one by T L N of A naught by A T, ठीक है। और इसका कंप्लीशन टाइम तो डिफाइन ही नहीं है, अभी हमने बात कर ली। तो इसका टी हाफ होता है बेटा एल एन टू बाई के, है ना। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की यूनिक प्रॉपर्टी ही है बच्चा कि इनका टी हाफ कभी भी इनिशियल कंसंट्रेशन के ऊपर डिपेंड नहीं करता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बेटा, ये एक्सपोनेंशियल पैटर्न को फॉलो करते हैं ना। ए टी जो होता है, ए टी बराबर ए नॉट ई की पावर माइनस के टी, है ना। ए टी बराबर ए नॉट ई की पावर क्या आपका माइनस के टी, ठीक है ना। और इनमें अगर आप ग्राफ की बात करते हो वापस, ठीक है ना, ऑर्डर को निकालने की एक मेथड बेटा ग्राफिकल मेथड भी होती है, कई बार क्वेश्चन आए हैं। तो ग्राफिकल मेथड में मेजरली ये तीन ग्राफ ही आपसे पूछता है, रेट वर्सेस कंसंट्रेशन, ठीक है जी, concentration of reactant versus time, और तीसरा बच्चा आपसे है ना T half versus initial concentration. तो अब अगर हम इनके ग्राफ देखें बच्चा किस तरह से होंगे, रेट वर्सेस कंसंट्रेशन। एग्जाम में आप लोग भी चलना, आप लोग देखते ही अलग कॉन्फिडेंस आती है बेटा। बेटा तो हम तो तुम्हारे साथ दिलो, हम तो, मुझे तो लगता है हम लोग तो तुम्हारे दिलो दिमाग में बस चुके होंगे अब तक। आप लोग अभी तक हमसे अलग मान रहे हो क्या अपने आप को? मुझे लगता है मैं अपने हर स्टूडेंट के माइंड में, दिलो दिमाग में छाया हुआ हूँ। जे एच टेक्निक्स और H D F C technique है, तो आपसे तो हम अलग हैं ही नहीं। आप ये क्यों लिख रहे हो एग्जाम में आप चलना। Adsorption of gas on solid surface low pressure follow first order, while at high pressure follow zero order kinetics. Is, is it true sir? बिल्कुल सही बेटा। L N two point six nine three ये भी सही है बेटा, बट हम लोग कॉमनली एल एन टू को पॉइंट सेवन लेते हैं ना। तो रेट वर्सेस कंसंट्रेशन का ग्राफ कैसे होगा बच्चा? Straight line passing through origin, ठीक है ना। Concentration of reactant versus time का ग्राफ एक्सपोनेंशियल, शुरू में कंसंट्रेशन मान लीजिए ए नॉट है, है ना, उसके बाद लगातार कम होगा बच्चा, तो ये एक्सपोनेंशियल पैटर्न को फॉलो करेगा, ठीक है। और T half versus initial concentration, T half initial concentration के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा है, तो ये है ना। अब मेरे खूब सारे जे एच शॉर्टकट होते हैं बेटा फर्स्ट ऑर्डर के लिए, वो मैं अभी आपको क्वेश्चंस के थ्रू ही बताऊंगा। तो जीरो ऑर्डर और फर्स्ट ऑर्डर के ये दो फॉर्मूले आपको याद होना कंपलसरी है, ठीक है जी। अब इसके अलावा अगर हम बात करते हैं बेटा ऑर्डर को निकालने की मेथड्स की, तो ऑर्डर को निकालने की मेथड्स क्या क्या है, क्योंकि ऑर्डर एक एक्सपेरिमेंटल क्वांटिटी पता ही होगा ना, मॉलिक्यूलरिटी एक थ्योरेटिकल क्वांटिटी है बच्चा, जबकि ऑर्डर एक एक्सपेरिमेंटल क्वांटिटी है, ठीक है, ठीक है। मॉलिक्यूलरिटी की डेफिनेशन क्या होती है? Total number of reactant molecules participating in a reaction, ठीक है ना, या total number of reactant molecules required to form the transition state, उसे आप मॉलिक्यूलरिटी बुलाते हो बेटा। जबकि ऑर्डर की डेफिनेशन क्या होती है, आपको ट्रू फॉल्स में क्वेश्चन है भी, मैंने लिया भी है, है ना। Sum of power of all concentration terms appearing in the rate law expression को हम बुलाते हैं क्या बच्चा, ऑर्डर। मॉलिक्यूलरिटी कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती, फ्रैक्शनल नहीं हो सकती, जीरो नहीं हो सकती, ऑलवेज पॉजिटिव इंटीजर, है ना। थैंक यू वेरी मच बेटा, ठीक है ना। जबकि, जबकि मॉलिक्यूलरिटी क्या होती है बेटा, मतलब ऑर्डर क्या होती है, ऑर्डर नेगेटिव भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है बेटा, जीरो भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। मॉलिक्यूलरिटी एक थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है, ऑर्डर एक एक्सपेरिमेंटल कॉन्सेप्ट है, ठीक है। और मैक्सिमम मॉलिक्यूलरिटी बेटा, on the basis of molecularity reactions या तो यूनिमोलिकुलर होगी, बाईमोलिकुलर होगी या ट्राईमोलिकुलर होगी, ठीक है ना। Reactions having molecularity greater than three are very very rare, है ना। पूरा चैप्टर मैं ओरली रिवाइज कराऊंगा, है ना। तो ऑर्डर को निकालने की सबसे पहली मेथड क्या है बेटा, यूनिट ऑफ Rate constant. कई क्वेश्चन में रेट कांस्टेंट की यूनिट से आपको आपकी रिएक्शन की ऑर्डर पता पड़ जाएगी। और क्या यूनिट होती है रेट कांस्टेंट की, है ना, मोल पर लीटर की power one minus N time inverse. ठीक है, मैं जनरल एनथ ऑर्डर की रिएक्शन की लिख दे रहा हूँ बेटा। अब जीरो ऑर्डर होगा तो एन को, है ना, हमने ऑर्डर को एन मान लिया है, जीरो ऑर्डर है तो एन को जीरो रख दो, फर्स्ट ऑर्डर है तो एन को वन रख लो, सेकंड ऑर्डर है तो एन को टू लिख दो। तो इस तरीके से ये आपका यूनिट ऑफ के पहली तरीका है ऑर्डर को निकालने का, इसलिए केयरफुल रहना बेटा कि एक ही यूनिट से ऑर्डर पता पड़ेगी। दूसरा तरीका है बेटा, अगर किसी क्वेश्चन में बोला गया है कि आपकी रिएक्शन एलिमेंट्री और सिंपल है, ठीक है ना, तो ध्यान देना, एलिमेंट्री और सिंपल रिएक्शन बोलते ही, ठीक है ना, क्या हो जाएगा बेटा, आपको रिएक्शन की ऑर्डर पता पड़ जाएगी। मान लीजिए मैंने आपको रिएक्शन दी है A plus B gives product, and if I am saying कि ये एक रिएक्शन सिंपल रिएक्शन है या एलिमेंट्री है ना, what is the meaning of simple और एलिमेंट्री रिएक्शन? ऐसी रिएक्शन जो एक सिंगल स्टेप में कंप्लीट हो जाती है। इन रिएक्शन में कभी भी कोई रिएक्शन मैकेनिज्म नहीं होता है बेटा, इनका, इनमें कोई रिएक्शन इंटरमीडिएट भी नहीं होता है बेटा, और ठीक है ना, इनका ग्राफ हमेशा एक सिंगल पहाड़ी का होता है। I hope ये भी पता होगा आपको, ठीक है जी। और इसके अलावा क्या पॉइंट बोल सकते हैं बेटा, ठीक है, ग्राफ जहाँ से चालू होता है रिएक्टेंट, ये ग्राफ भी इंपॉर्टेंट है, आपको पता ही होगा, जहाँ ख़त्म होता है बच्चा प्रोडक्ट, और top most point transition state होता है जिसे हम ईटी बोलते हैं, ठीक है। और इन रिएक्शंस के लिए बेटा मोलेकुलरिटी और ऑर्डर बराबर होती हैं, ठीक है, और order with respect to any reactant will be equal to its stoichiometric coefficient. मतलब ए का स्टोइचियोमेट्रिक कोएफिशिएंट वन है तो मैं तुरंत बोलूँगा कि ए के रिस्पेक्ट में ऑर्डर भी वन है। बी का स्टोइचियोमेट्रिक कोएफिशिएंट भी वन है तो मैं तुरंत बोलूँगा कि बी का ऑर्डर भी वन है, ठीक है। तो हम इसका रेट लॉ क्या लिख सकते हैं बच्चा, आर इक्वल्स टू के, ए की पावर वन, बी की पावर वन। यहाँ तक की सब बातें समझ में आ रही हैं सभी को बेटा? यस लिख के जवाब दे तुरंत, ठीक है। तीसरा तरीका बेटा ऑर्डर को निकालने का ग्राफिकल मेथड है, जो अभी मैंने बताई दी है, है ना। ग्राफिकल मेथड में आपसे, ठीक है ना, नॉर्मली रेट वर्सेस कंसंट्रेशन, ठीक है, concentration of reactant versus time, ठीक है, और T half versus initial concentration graph पूछता है, और मेजरली जीरो और फर्स्ट के ही पूछेगा, वो मैंने आपको बता दी, ठीक है जी। आप अपने थ्योरेटिकल डाउट्स पूछते चलें बेटा, है ना। Elementary show rate determining step identify, ये सही है क्या सर? हाँ, elementary show rate determining step ये बेटा गलत है। Order of reaction defined for complex reaction also, yes बेटा अभी हमें आ रहा हूँ उसके ऊपर तो मैं खुद ही आ रहा हूँ। और ये जो आपने पूछा है बेटा पूजन ने, वो गलत है बेटा, है ना, क्योंकि रेट डिटरमाइनिंग स्टेप तो स्लोएस्ट स्टेप होती है बेटा, और कॉम्प्लेक्स रिएक्शन की हर स्टेप एलिमेंट्री है तो उसका स्लो होना भी ज़रूरी है, ठीक है ना। ठीक है, अभी मैं आ रहा हूँ कॉम्प्लेक्स पर, पहले हम एलिमेंट्री ऑर्डर की बात कर लें। तो ग्राफिकल मेथड में बेटा ग्राफ बता ही दिए। फोर्थ मेथड होती है बेटा half life method. Fourth method is half life method, है ना। इसमें हम क्या करते हैं हाफ लाइफ मेथड में, अभी तो क्वेश्चंस में तो आपको मजे आ जाएंगे बेटा, है ना, सब आपके अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं बेटा, और उनमें सब में शॉर्टकट लगेगा देखना। T half is proportional to one by A naught की power n minus one. Graphical half life method में बेटा हम इस जनरल फॉर्मूले को से यूज़ करते हैं, और आपके सामने देखो है ना इसका प्रूफ भी है। अगर मैं जीरो ऑर्डर की बात करूं तो अभी हमने जीरो ऑर्डर का हाफ लाइफ लिखा है ए not by two के, आप एन को जीरो रखोगे तो ए नॉट की पावर माइनस वन, तो वो T half is proportional to A naught हो ही जाएगा। अगर आपने एन को वन रखा बच्चा फर्स्ट ऑर्डर, तो one minus one is zero, तो T half is inversely proportional to A naught की पावर जीरो, ए नॉट की पावर जीरो तो वन हो गया। तो ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट मेथड है बेटा, ठीक है ना। तो सर कॉम्प्लेक्स और एलिमेंट्री दोनों तो स्लो ही हैं। नहीं बेटा, ये किसने बोल दिया एलिमेंट्री रिएक्शन स्लो होगी, ये किसने बोला है बेटा? एलिमेंट्री रिएक्शन तो फास्ट भी हो सकती है, मैंने स्लो और फास्ट तो बोला ही नहीं एलिमेंट्री को। कॉम्प्लेक्स रिएक्शन में जरूर जब मोर देन वन स्टेप होंगी तब हम किसी को स्लो किसी को फास्ट जब एक्सपेरिमेंटली निकालेंगे तो रेट अलग अलग आएगी। अब अगर एक ही स्टेप है तो वो स्लो है कि फास्ट है मुझे तो पता ही नहीं आज तक बेटा, बीस सालों में मैंने कभी एलिमेंट्री को तो स्लो फास्ट बोला ही नहीं है, वो तो रेट निकाल के पता पड़ेगा, ठीक है। और पांचवी मेथड है बेटा आपका इनिशियल रेट मेथड, ये ज़रूर थोड़ी सी इंपॉर्टेंट होती है बेटा, इसके ऊपर भी खूब क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। इनको मैं अभी क्वेश्चन के थ्रू ही एक्सप्लेन करूंगा, इनका तो मैं इतना बढ़िया शॉर्टकट बताने वाला हूँ ना आपको। और सिक्स्थ है बेटा इंटीग्रेटेड रेट लॉ मेथड, जिसमें हिट एंड ट्रायल से निकालते हैं, है ना, इंटीग्रेटेड रेट लॉ। और इंटीग्रेटेड रेट लॉ में हिट एंड ट्रायल का मीनिंग क्या है बेटा, आपसे बोल रहा है कि इनिशियल कंसंट्रेशन दस था, ठीक है ना, टी इक्वल टू जीरो मतलब इनिशियल कंसंट्रेशन, और दो मिनट के बाद वो पाँच हो गया, फिर है ना चार मिनट पर वो ढाई हो गया, बताओ ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कितनी है। इंटीग्रेटेड रेट लॉ मेथड को बच्चा half hit and trial method भी है ना, half life method for order कैसे आता है बेटा, बस यहाँ से ऑर्डर अननोन हो जाएगा ना बेटा, यहाँ से ऑर्डर अननोन है बेटा, आपको दो टी हाफ दे देगा और दो ए नॉट दे देगा, तो ऑब्वियसली अननोन एन बचा बेटा, डिवाइड करके दोनों को आप निकाल लोगे। अभी क्वेश्चन में हम बात कर रहे हैं बेटा, अभी मैं केवल एक बार फॉर्मूले जस्ट हाफ एन आवर में पूरी चीज़ें बता दूं कि इस चैप्टर में हमें बेयर मिनिमम कितना आना चाहिए, ठीक है। तो आप देखो ये इंटीग्रेटेड रेट लॉ मेथड जो बच्चा, इसे हम हिट एंड ट्रायल मेथड भी बोलते हैं ना, क्योंकि यहाँ पर आपको अलग अलग टाइम पर कंसंट्रेशन गिवन होता है।
अलग अलग टाइम पर कंसंट्रेशन गिवन होता है। अब 99.99% तो चांस है बेटा कि देख के ही पता पड़ जाएगा। दो मिनट पर 10 से 5 हो गया आधा, है ना, फिर अगले दो से चार मिनट मतलब फिर अगले दो मिनट में आधा हो गया। अगर दो बार आधा आधा सेम टाइम में हो रहा है तो ऐसी रिएक्शन केवल और केवल कौन से ऑर्डर की हो सकती है बच्चा, फर्स्ट ऑर्डर। ऐसी रिएक्शन केवल और केवल कौन से ऑर्डर की हो सकती, बिल्कुल सही बेटा ना, फर्स्ट ऑर्डर, ठीक है जी। और 99.99% चांस है आपका क्वेश्चन फर्स्ट ऑर्डर पर ही आएगा, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल सही बच्चा है ना, ठीक है। और आप अपने क्वेश्चंस को देख ही चुके होंगे बेटा कि हमारे क्वेश्चन कितने सिंपल आते हैं, हम क्यों गलती करके आते हैं वो मुझे नहीं पता है, ठीक। चलिए, तो ये छः मेथड्स हैं जिनसे आपको आपकी रिएक्शन क्या पता पड़ेगी बेटा, ऑर्डर, ठीक है। अब इसके बाद बेटा हम टेम्परेचर की बात कर लें, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, इसमें क्या क्या पता होना चाहिए बेटा हमें, है ना। आर्हेनियस इक्वेशन क्या होती है, के इक्वल्स टू ए ई की power minus of E A by R T, ठीक है ना, जहाँ पर ए को हम pre exponential factor, collision factor, frequency factor कुछ भी बोल सकते हैं। ये जो है बेटा, ठीक है ना, order determine only for moderate speed reaction, बिल्कुल सही बेटा ये, ठीक है। और ये एक्टिवेशन एनर्जी है बेटा, आर गैस कांस्टेंट है और टी क्या है, टेम्परेचर। एक फॉर्मूला हमें ये पता होना चाहिए बेटा। इसी का अगर एल एन ले लें तो L N K equals to L N A minus of क्या बच्चा, E A by R T. इसके ऊपर भी क्वेश्चन आते हैं बेटा हमसे, ग्राफिकल क्वेश्चन भी बना के दे सकता है कि L N K versus one by T का ग्राफ कैसे होगा, ठीक है ना। तो L N K versus one by T का graph straight line with negative slope, intercept होगा जिसका एल एन के और जिसका ये जो स्लोप है tan theta, it will be equals to minus of E A by R, है ना, माइनस ऑफ क्या बेटा, E A by R. Molecularity greater than three is not possible बेटा, है ना। मैक्सिमम रिएक्शन जो है बच्चा वो बाई मॉलिक्यूलर है, यूनिमोलिकुलर भी काफ़ी कम है और ट्राई मॉलिक्यूलर भी काफ़ी कम है, ठीक है। तो ये इस तरह से हो जाएगा बेटा। और अगर दो अलग अलग टेम्परेचर आ जाए तो हमारा फॉर्मूला होता है L N of K two by K one equals to E A by R one by T one minus one by T two, ठीक है जी, ठीक। अब एक फॉर्मूला माइट भी आपको ये भी याद हो बेटा, L N of K two by K one equals to delta H by R one by T one minus one by T two, ठीक है जी। अब दोनों में डिफरेंस पूछेगा बच्चा तो क्या होगा, ठीक है ना, क्या डिफरेंस है बेटा। जो दिख रहा है वो तो ये दिख रहा है कि सर एक में आपका ये आ रहा है और एक में डेल्टा एच आ रहा है, यहाँ तो के टू के वन ही दिख रहा है, के टू के वन ही दिख रहा है, है ना। तो यहाँ पे भी बच्चा सबसे ज़्यादा मिस्टेक करता है बेटा, when you are putting activation energy तब जो के है वो रेट कांस्टेंट है, When you are putting activation energy, तब जो के है बच्चा वो रेट कांस्टेंट है, और जब आप डेल्टा एच पुट कर रहे हो तो ये जो रेट कांस्टेंट है बच्चा ये इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, है ना। और हम सभी को पता होना चाहिए equilibrium constant is nothing but the ratio of rate constant of forward to backward. Equilibrium constant is nothing but the ratio of rate constant of forward to backward. बेटा फिर जवाब तुम लोग एकदम बंद कर दे तो देना थोड़ा सा, है ना, फिर तो मैं कैमरे को देख के पढ़ा दूँ ना बेटा, मेरे इसको कैमरे माइक को देख ही क्यों रहा हूँ, क्यों मैं स्क्रीन को देख ही क्यों रहा हूँ बेटा, जैसे नॉर्मल मैं कैमरे को देख के पढ़ाता हूँ, कैमरे को देख के पढ़ाऊँ, थोड़े थोड़े तो जवाब लिखो। तो के इक्विलिब्रियम इस मतलब जवाब मतलब कोई डाउट हो नहीं हो, है ना, ये वाला फॉर्मूले में रेट कांस्टेंट होगा और डेल्टा एच में इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होगा। बिल्कुल सही बेटा, मैंने बता ही दिया, ठीक है। तो ये जरूर ध्यान रखिएगा बच्चा, ठीक है। और ये जो ग्राफ अभी हमने बात करा था बेटा, है ना, आपको ये ग्राफ भी क्लियर होना चाहिए, है ना। अब इस ग्राफ की बात करते हैं बेटा, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। इसका जो टॉप मोस्ट पॉइंट है वो किसे डिनोट करता है बच्चा, ईटी को, थ्रेशोल्ड एनर्जी। ये बताता है किसको बेटा, एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट, ठीक है। ये बताता है किसको बेटा, एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट। और इन दोनों के ये ग्राफ के ऊपर क्वेश्चन आ चुके हैं और बच्चा गलत करता है, ठीक है ना, ठीक है ना। इन दोनों के जो बीच का गैप है बेटा उसे हम डेल्टा एच बुलाते हैं। What is delta H? Delta H is enthalpy of reaction. और डेल्टा एच का फॉर्मूला होता है बेटा E P minus E R, ठीक है ना, जिसे आप जिसे आप E A forward minus E A backward भी लिखते हो। Activation energy of forward reaction to activation energy of backward reaction. अब फॉरवर्ड बैकवर्ड कहाँ से आएगा बच्चा, ठीक है ना, ठीक है। ई आर से लेकर ई टी के बीच का जो गैप होता है बच्चा, this is activation energy of forward. और ई पी से लेकर जो यहाँ का गैप होता है उसे हम एक्टिवेशन एनर्जी ऑफ क्या बुलाते हैं बच्चा, बैकवर्ड, ठीक है। तो इतनी चीज़ें अगर हमें यहाँ पर पता है बेटा, वेरी गुड बेटा, ठीक है ना। आप थोड़ा लिखते रहोगे ना बेटा तो अच्छा लगेगा, बस हमें पता रहेगा कि आपको चीज़ें समझ में आ रही। तो वंस अगेन है ना, मैं चालू करता हूँ बेटा। हमें rate, rate of reaction, unit, इनके ऊपर क्वेश्चंस तो देखो अभी सब आ रहे हैं, मैं पहले जस्ट फॉर्मूले बता दे रहा हूँ, फिर जीरो और फर्स्ट ऑर्डर के सभी फॉर्मूले हमें याद होना बिल्कुल कंपलसरी है, है ना, ठीक है। ये और डेल्टा एच वाला आज डाउट क्लियर हो गया, इतनी छोटी बात थी, बिल्कुल बढ़िया बढ़िया बात है ना, ठीक है बेटा। फिर ऑर्डर को निकालने की हमारे पास एक्सपेरिमेंटल मेथड्स, ठीक है। उसके अलावा टेम्परेचर में इतनी सारी चीज़ें हमें पता होना चाहिए बेटा, ठीक है ना। फिर कैटालिस्ट के बारे में थोड़ी सी जानकारी और complex reaction, and then we will move on question. तो कैटालिस्ट क्या करता है बेटा, है ना, कैटालिस्ट कभी भी किसी रिएक्शन को इनिशिएट नहीं करता है। कैटालिस्ट ऑलरेडी जो रिएक्शन चल रही थी उसकी रेट को थोड़ा सा बढ़ाने का काम करता है, है ना। घटाने का काम क्यों नहीं करता है बेटा, है ना, क्योंकि एनसीईआरटी बुक में नेगेटिव कैटालिस्ट के लिए, है ना बेटा, ये पानी नॉर्मल बोला, ठंडा नहीं पीता हूँ, है ना, ठीक है। एनसीईआरटी बुक में नेगेटिव कैटालिस्ट के लिए बेटा एक्टिवेशन बैकवर्ड का तो नीचे होगा ना थोड़ा ज़्यादा, नहीं बेटा ऐसा कुछ नहीं है। We have two types of graph, है ना। आपका एक ग्राफ ऐसा भी हो सकता है बेटा जिसमें रिएक्टेंट नीचे हो प्रोडक्ट ऊपर हो। Sir ionic equilibrium electrochemistry chapter मैं बेटा बोल दिया है बेटा, मैं आज करवा रहा हूँ शोभिक, चिंता मत करो, है ना। अगर इस तरह का ग्राफ है बेटा, प्रोडक्ट ऊपर है नीचे रिएक्टेंट है, तो इस तरह के ग्राफ को हम एंडोथर्मिक रिएक्शन बोलते हैं, ठीक है जी। और जबकि सेकेंड पॉसिबिलिटी भी है कि आपका ग्राफ कुछ ऐसा हो, ठीक है ना। अब इसमें ई आर ऊपर हो गया, ई पी नीचे हो गया बेटा, तो इस तरह की रिएक्शन कहलाती है एक्सो, है ना। आपको थर्मोकेमिस्ट्री थर्मोडाइनेमिक्स अगला चैप्टर ही पढ़ेंगे बेटा, ठीक है ना। हाँ, units of A Arrhenius constant है बेटा, ठीक है। अब थर्मोडाइनमिक्स थर्मोकेमिस्ट्री में आपको पता होगा बेटा एक्सोथर्मिक रिएक्शन में प्रोडक्ट ज़्यादा स्टेबल होते हैं, तो आप देखो प्रोडक्ट नीचे है, जिस सिस्टम की एनर्जी जितनी कम होगी बेटा वो उतना ही ज़्यादा स्टेबल होगा, ठीक है। और एंडोथर्मिक रिएक्शन में आपका रिएक्टेंट ज़्यादा स्टेबल होते हैं, तो बस यही दो कहानियाँ हैं, तो ग्राफ ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। और कैटालिस्ट की बात करें बेटा, तो अभी मैं कैटालिस्ट वाले ग्राफ का बात कर रहा था। कैटालिस्ट क्या करता है बेटा? कैटालिस्ट ना रिएक्टेंट चेंज करता है, ना प्रोडक्ट चेंज करता है, ना कैटालिस्ट थर्मोडायनेमिक बिहेवियर को चेंज करता है। कैटालिस्ट आपकी जो रिएक्शन चल रही थी बेटा उसे थोड़ा सा फास्ट कर देता है, ठीक है ना, ठीक है। मतलब ये अगर ग्राफ विदाउट कैटालिस्ट है तो कैटालिस्ट डालने के बाद चालू तो ग्राफ ई आर से ही होगा बेटा, ख़त्म भी ई पी पर ही होगा, बट ये पहाड़ी जो है कैटालिस्ट थोड़ी सी नीचे ले आएगा। पहाड़ी नीचे लाने से क्या होगा बच्चा, है ना, आर्हेनियस कांस्टेंट में पी जेड कब, अब पी जेड ए बी क्या होता है बेटा? आर्हेनियस कांस्टेंट में नहीं, वो इफेक्टिव कोलिजन थ्योरी में होता है, इफेक्टिव कोलिजन थ्योरी, ठीक है, E C T. Effective collision theory के अकॉर्डिंग जो रेट आती है, रेट ऑफ रिएक्शन, है ना, रेट ऑफ रिएक्शन जो आती है बेटा वो आती है पी, है ना, इंटू जेड ए बी, जिसे आप ए बी बोल रहे हो, मतलब दो अलग अलग टाइप के मॉलिक्यूल्स हों, इंटू ई की power minus of E A by R T, ठीक है जी। और इसमें अगर हम बाई मॉलिक्यूलर रिएक्शन लेते हैं तो हमारे लिए रेट का एक्सप्रेशन हो जाएगा R equals to K A into B equals to P Z A B E की power minus of E A by R T. But ये चीज़ आपके लिए उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए मैंने नहीं डिस्कस करा है बेटा, ठीक है। तो के जो होता है P into Z A B upon concentration of A, Z A B collision frequency बेटा, है ना, number of molecules per unit volume per unit time कितने टकराते हैं बेटा। पी बिल्कुल सही बोला है, पी ओरिएंटेशन फैक्टर है कि मॉलिक्यूल्स का ओरिएंटेशन किस तरह का है, और इंटू ई की power minus E A by R T, ठीक है, क्योंकि इफेक्टिव कोलिजन थ्योरी से बाकायदा डेरिवेशन आया है और आर्हेनियस इक्वेशन आर्हेनियस ने खुद एज्यूम करी थी कि ऐसा होता है, ठीक है जी। तो अब मोस्ट ऑफ द रिएक्शंस के लिए बच्चा ओरिएंटेशन फैक्टर वन होता है, इसे वन ले लिया है, एक्चुअली होता तो वन से छोटा है बेटा, बट हम इसे वन ले लेते हैं और इस पूरे कांस्टेंट को उन्होंने ए नाम दिया है। तो जब हम इन कंडीशंस को डाल देंगे तब इफेक्टिव कोलिजन थ्योरी की रेट और आर्हेनियस इक्वेशन दोनों क्या हो जाएंगी आपकी, सेम हो जाएंगी, ठीक है ना। तो आपने पूछ लिया है तो ये मैंने आपको बता दिया, इतना सा ध्यान रख, ठीक है जी। तो कैटालिस्ट बिल्कुल सही है बेटा, कैटालिस्ट ने जब थ्रेशोल्ड एनर्जी को कम कर दिया तो कैटालिस्ट आपका एक्टिवेशन एनर्जी, थ्रेशोल्ड एनर्जी कम होने की वजह से एक्टिवेशन एनर्जी को कम करेगा, और अगर एक्टिवेशन एनर्जी कम हो गई, जिन रिएक्शंस की एक्टिवेशन एनर्जी जितनी कम होती है बेटा वो रिएक्शंस उतनी फास्ट होती है, क्योंकि एक्टिवेशन एनर्जी होती क्या है, it is the extra amount of energy given to the reactant molecules above their energy to make them participate in chemical reaction, है ना। रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स को उनकी खुद की एनर्जी के ऊपर जो मुझे एक्स्ट्रा एनर्जी देनी पड़ेगी ताकि वो पार्टिसिपेट कर जाए रिएक्शन में, उसे हम एक्टिवेशन एनर्जी, है ना, बुलाते हैं, ठीक है जी, उसे हम एक्टिवेशन एनर्जी बुलाते हैं। और थ्रेशोल्ड एनर्जी क्या होती है बेटा, है ना, थ्रेशोल्ड एनर्जी होती है minimum amount of energy required for the reactant molecules to participate in the reaction, ठीक है। रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स को जिस मिनिमम एनर्जी की रिक्वायरमेंट है जिससे वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर जाए, उसे हम बुलाते हैं थ्रेशोल्ड एनर्जी, ठीक है ना। तो ये थ्रेशोल्ड एनर्जी है बेटा, ठीक है, और ये रिएक्टेंट की एनर्जी है। तो अगर हमें एक बॉल है हमारे पास बेटा, यहाँ रखी हुई है, और उसे पहाड़ी, उस बॉल को पहाड़ी के उस तरफ भेजना है, तो इस बॉल को मिनिमम मैं टॉप मोस्ट पॉइंट तक भेज दूँ, क्योंकि उसके बाद नीचे तो खुद ही आ जाएगी। इसलिए इसे टॉप मोस्ट पॉइंट के लिए जो मुझे एक्स्ट्रा एनर्जी देनी पड़ेगी इसे, वो है एक्टिवेशन एनर्जी, है ना। कैटालिस्ट इन्हीं को कम कर देगा, है ना। रेट कांस्टेंट और रेट कांस्टेंट और टेम्परेचर के बीच का ग्राफ पूछ रहे हो बेटा, कुछ इस तरह से आता है, के वर्सेस टी का ग्राफ, ठीक है, ठीक है जी। तो ये कैटालिस्ट का नेचर है आपका, कैटालिस्ट के बारे में बता, बता दिया मैंने सब चीज़ें आपको। इफेक्टिव कोलिजन थ्योरी भी समझा दी बेटा। इफेक्टिव कोलिजन थ्योरी इतनी बोलती है कि भैया कोलिजन तो खूब सारे हो रहे हैं, है ना, बट, बट हर कोलिजन में रिएक्टेंट प्रोडक्ट में नहीं बदल रहा है, क्योंकि मैक्सिमम जो कोलिजन है वो नॉन इफेक्टिव हैं। इफेक्टिव कोलिजन होने के लिए उस कोलिजन को दो तरह के बैरियर को क्रॉस करना जरूरी है, एक एनर्जी बैरियर और दूसरा ओरिएंटेशन बैरियर, है ना। एनर्जी बैरियर इसी को हम बोलते हैं बेटा fraction of molecules crossing energy barrier, ठीक है ना। अगर मैं आगे इसका कर्व बनाऊं तो आपने इस तरह का कर्व देखा होगा, है ना, कुछ इस तरह का एक कर्व आता है, ठीक है। ये है बेटा फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स जो एनर्जी बैरियर को क्या करता है बेटा, क्रॉस करता है, ठीक है ना। ये एक्टिवेशन एनर्जी है, ठीक है। तो ग्राफ बता दिया बेटा, ठीक है जी। तो ई की power minus E A by R T जो है fraction of molecules crossing energy barrier, ये बेसिकली आपका ये रीजन ही है, ठीक है जी, बस इतनी सी कहानी है बेटा। और अब अगर मैं, है ना सर, एक बार एनथ ऑर्डर रिएक्शन का इक्वेशन बता देंगे प्लीज़? बिल्कुल बता दूंगा बेटा। One by n minus one, one by A T की power n minus one minus one by A naught की power n minus one equals to K T. ये है जनरल एनथ ऑर्डर की रिएक्शन। ये आपका एन इक्वल टू वन के ऊपर नहीं लगेगा क्योंकि एन वन हो गया तो नीचे जीरो हो जाएगा, बाकी सबके ऊपर ये आप लगा सकते हो बेटा। और यहीं से आप है ना एक अच्छी चीज़ भी डिराइव कर सकते हो कि किसी भी रिएक्शन के टी थ्री बाय फोर और टी हाफ का रिलेशन आप निकाल सकते हो किसी भी रिएक्शन के लिए, है ना। और क्योंकि आते आता है फर्स्ट ऑर्डर के तो मैं सब बताता ही हूँ, है ना। क्या हो जाएगा, टी थ्री बाय फोर का मतलब क्या है, है ना, थ्री फोर्थ रिएक्शन कंप्लीट हो गई बच्चा, वन फोर्थ बची और वन फोर्थ बची तो ए टी की जगह आप ए बाय फोर लिखोगे, ए बाय फोर मतलब फोर की पावर एन माइनस वन, तो इट इज़ फोर की power n minus one minus one और नीचे टू की power n minus one minus one. इससे आप टी थ्री बाय फोर और टी हाफ का रिलेशन भी निकाल सकते हो। ये भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट फार्मूला हो जाता है, अगर आपको ज़रूरत हो तो इसमें आप कर सकते हो, है ना। फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स यूनिटलेस होता है बेटा, ई की पावर में जो भी आ गया बेटा सब यूनिटलेस है, एल एन के अंदर ई की पावर, है ना, क्योंकि ये सब किसी नंबर के डिफाइंड होते हैं बेटा, इनकी यूनिट होनी नहीं चाहिए, ठीक है। और अब अगर मैं बात करता हूँ बेटा कॉम्प्लेक्स रिएक्शन की, तो कॉम्प्लेक्स रिएक्शन का सबसे पहला बेटा ग्राफ, मिनिमम दो पहाड़ियाँ होंगी मिनिमम, क्योंकि इनमें गुड आफ्टरनून बच्चा, है ना, इनमें रिएक्टेंट भी होता है बच्चा, प्रोडक्ट भी होता है और रिएक्शन इंटरमीडिएट का भी होना है। कॉम्प्लेक्स रिएक्शन का मतलब ये ऐसी रिएक्शन जो मोर देन वन स्टेप में कंप्लीट हो, ठीक है ना। कॉम्प्लेक्स रिएक्शन का मतलब होता है बेटा, है ना, जो मोर देन वन स्टेप में कंप्लीट हो, ठीक है ना। 15.7 का एंटीलॉग बेटा टू इंटू टेन की पावर, 15.7 का बोल रहा हूँ ना, तो फाइव इंटू टेन की पावर फिफ्टीन, ठीक है। ये आपकी ट्रांजिशन स्टेट वन हो जाएगी और ये आपकी ट्रांजिशन स्टेट टू हो जाएगी, है ना। एक ट्रांजिशन स्टेट वन और एक transition state two. Pseudo order reaction क्या होता है सर? बेटा जब एक्सपेक्टेड ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, है ना, और एक्चुअल ऑर्डर ऑफ रिएक्शन अलग अलग हो जाए, उसे हम बुलाते हैं कौन से ऑर्डर की रिएक्शन, स्यूडो ऑर्डर, ठीक है ना। इसका एक कॉम्प्लेक्स को खत्म कर लूँ, फिर स्यूडो भी बता दे रहा हूँ। बस आपने सभी चीज़ें पूछ ही ली, मैं तो खुद बोल रहा था ना बेटा थ्योरी पढ़ के आओ, थ्योरी पढ़ के आओगे तो आपको पता रहेगा कि मुझे क्या पर्टिकुलर डाउट है, है ना, क्योंकि मैं वो बेयर मिनिमम थ्योरी बता रहा हूँ जिनके ऊपर आपके 99% क्वेश्चन आएंगे, है ना। Sir from next session please you give some selected good question sir, S P Y Q can we can get in any book. बेटा पी वाई क्यू को ही आपने ढंग से कर लिया, वही अच्छे क्वेश्चन हैं। आप लोग ये क्यों नहीं समझ रहे हो कि आपको अगर ट्रिक्स पता पड़ेगी, इस क्वेश्चन सॉल्व करने आ गए तो आपके जो बुक हो वो सॉल्व कर लो, ठीक है ना, जो बुक को सॉल्व कर लो आपके सब क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है जी।
हाँ मैं क्या कह रहा था बेटा, अब कॉम्प्लेक्स रिएक्शन बेटा मिनिमम दो स्टेप्स होंगी, कुछ रिएक्शन स्लो होंगी, कुछ रिएक्शन फास्ट होंगी। सर एन फ्रैक्शनल होगा तो भी वो फॉर्मूला, हाँ बिल्कुल वैलिड है बेटा, एन के एल वन के लिए वैलिड नहीं है, ठीक है, बाकी सबके लिए वैलिड है, ठीक है जी। तो अब अगर कॉम्प्लेक्स रिएक्शन की दो चीज़ें हैं बेटा, अगर मान लीजिए हमारी रिएक्शन है ए गिव्स बी, ठीक है ना, और B plus C gives product, ठीक है ना, जिसमें बी क्या है बेटा आपका इंटरमीडिएट मान लो। अगर फर्स्ट स्टेप स्लो हो गई, सुन लेना ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ क्योंकि मैकेनिज्म वाले क्वेश्चन इसी से होते हैं ना। अगर फर्स्ट स्टेप स्लो हो गई, ठीक है, तो आपका केवल फर्स्ट स्टेप का जो भी रेट लॉ होगा, मान लीजिए रेट कांस्टेंट के वन है, वही आपकी रिएक्शन का रेट लॉ एक्सप्रेशन हो जाएगा, ठीक है ना, फर्स्ट स्टेप स्लो हुई। बट अगर कभी सेकंड स्टेप स्लो हो गई बेटा, तो सेकंड स्टेप स्लो होने का मतलब आपके रेट लॉ के एक्सप्रेशन में इंटरमीडिएट भी आ जाएगा, है ना। मतलब आप जो लिखोगे बेटा, अगर मान लो ये स्लो होती तो आप लिखते K two into B into C. अब आपको पता है बेटा कि इंटरमीडिएट कभी भी रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता ही नहीं है ना, इंटरमीडिएट आता है बेटा और मतलब रिएक्शन शुरू होने के बाद बनता है और रिएक्शन ख़त्म होने के पहले मर जाता है। तो कभी भी सेकेंड स्टेप स्लो हुई तो इस इंटरमीडिएट को आप हटाओगे, ठीक है ना, इस इंटरमीडिएट को आप हटाओगे। और कैसे हटाओगे बेटा, तब फर्स्ट स्टेप आपको रिवर्सिबल दी जाएगी और रिवर्सिबल दी जाएगी तो इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन हो जाएगा बी अपॉन ए। तो यहाँ से बी को मैं क्या लिख दूंगा बेटा, के इक्विलिब्रियम इंटू ए, तो K two into K equilibrium into A into C. तो मैकेनिज्म वाले जो क्वेश्चन आएंगे बेटा, अगर आपने मेरी ये टेक्निक सुन ली है, है ना सर, वो P infinity and P T वाले क्वेश्चन में दिक्कत है बेटा, अभी मैंने शीट में शामिल करा है, मैं हर क्वेश्चन को शामिल करके ही चल रहा हूँ बेटा, ना, ठीक है ना। मैकेनिज्म वाले क्वेश्चन का बेटा सीधा सीधा रूल सुन लेना कि अगर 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 फर्स्ट स्टेप स्लो है तो तो तुरंत लिखोगे, झंझट खत्म, कोई दिमाग मत लगाना, क्योंकि मैकेनिज्म वाले क्वेश्चन में मैंने देखा है बच्चा कंफ्यूज होता है बच्चा, तो उस कंफ्यूजन को प्लीज़ अपने दिमाग से निकाल दो, ठीक है जी। और अगर सेकंड स्टेप स्लो हो गई बच्चा, तो फिर आपको इंटरमीडिएट को हटाने के लिए फर्स्ट रिएक्शन के इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन कंपलसरी लिखना है, रट लो, मैं तो यही बोलूँगा, क्योंकि अगर क्वेश्चन आया ताकि आपका गलत ना हो, ठीक है। चलिए अब आप स्यूडो बोल रहे हो बेटा, चलो आखिरी चीज़ में स्यूडो बता दूँ, है ना। मान लीजिए एस्टर के हाइड्रोलिसिस की बात करें बेटा, C H three C double O C two H five plus H two, ठीक है जी। अब ये बेटा एसिडिक हाइड्रोलिसिस ऑफ एस्टर एक स्यूडो फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन है, ठीक है ना, एक स्यूडो फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन है। ये आपका C H three C double O H plus C two H five O H में जाता है, ठीक है जी, ठीक है, इसमें जाता है। अब अगर जो इसका एक्चुअल रेट लॉ है, ठीक है ना, हाँ बिल्कुल, अगर इस, इसका एक्चुअल रेट लॉ है, ये सबके लिए एप्लीकेबल होगा बेटा ये फॉर्मूला, आप एन को वन रखोगे, ठीक है ना, एन को वन रखोगे, ठीक है ना, तो वन माइनस वन जीरो। हाँ, फर्स्ट ऑर्डर के लिए बस नहीं हो रहा है एप्लीकेबल, बाकी सबके लिए आपका एप्लीकेबल हो जाएगा, ठीक है ना, फर्स्ट ऑर्डर के लिए मत लगाना। हाँ, क्या कह रहा हूँ मैं आपसे, तो इसका जो रेट लॉ लिखते हैं बेटा वो R equals to K three ester का कंसंट्रेशन इनटू वाटर और इनटू एच प्लस, ये होता है। बट सिंस हाइड्रोलिसिस वाली रिएक्शन में बेटा वाटर एक्सेस में होता है और एच प्लस कैटालिस्ट है, ठीक है। अब हमें तो रेट लॉ में वो चीज़ें लिखनी पड़ती हैं बेटा जिनकी वजह से रेट चेंज हो, जिनको चेंज करने से रेट चेंज हो, है ना। जो चीज़ एक्सेस में होगी बेटा, ठीक है, आपको कभी उसकी कदर होने वाली है ही नहीं। रियल लाइफ से भी सोचो, अगर आपके पास कपड़े खूब ज़्यादा हैं तो फिर आपको कपड़ों की कदर नहीं होगी बेटा। एक आधी टी शर्ट खो भी गई तो आप उतना माइंड करने वाले नहीं हो, है ना। अगर आपके पास खूब सारी कारें हैं, बोले सर ये तो आपके मुंह में घी शक्कर, ठीक है ना, तो कारें नहीं है अभी हमारे पास, बट अच्छे डॉक्टर बनोगे बेटा तो करोड़ों अरबों में कमाओगे आप, हमारी दिल से दुआ है। तो जो चीज़ एक्सेस में होती है बेटा उसकी कभी कदर करना ही नहीं हमें वैसे भी, कि भैया इतनी सारी पड़ी हुई है यार, क्या है, एक आधी गायब भी हो गई, खो भी गई। यही कहानी यहाँ पर भी बेटा, ठीक ना। एक्सेस वाली चीज़ को हमें कभी रेट लॉ में लिखना ही नहीं, क्योंकि प्रैक्टिकली उसका कंसंट्रेशन आपके पास अगर हज़ार जोड़ी कपड़े हैं बेटा, एक जोड़ी खो भी गई तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, नाइन नाइन्टी नाइन हज़ार में कोई फ़र्क नहीं। और हज़ार जोड़ी कपड़े हैं मतलब अगर आप डेली भी नया पहनोगे तो तीन साल, लगभग ढाई साल जितने आपके पास कपड़े हैं, तो आपको पता है बेटा ढाई साल बाद तो वैसे भी है ना, even tell those type of reaction in volume increase by four time then what will be happen to rate. ये सब बेटा अभी क्वेश्चन में आ रहे हैं, इनकी चिंता क्यों कर रहे हो? मैं तो अभी जस्ट थ्योरी बता रहा हूँ, उसका ट्रिक्स तो बताने की बारी अभी क्वेश्चंस में आएगी। आप लोग है ना थोड़ा सा बस इसको थोड़ा सा पेशेंस रखो, ये लास्ट चीज़ है। तो इसको भी हटा देना है बेटा। अब इसको हटा देने का मतलब हमारे लिए अब ये रिएक्शन, क्योंकि एक्चुअली कई बुक्स में ये रिएक्शन सीधे सेकेंड ऑर्डर की लिखी होती है बेटा, बट एक्चुअली ये थर्ड ऑर्डर की है। तो के थ्री मैंने लिखा है इसलिए बेटा, K three is the rate constant of third order reaction, ठीक है। और के टू जो है बच्चा ये सेकेंड ऑर्डर का रेट कांस्टेंट है। बट वापस सिंस एच प्लस भी कैटालिस्ट है, अभी हमने कैटालिस्ट की बात करी बेटा, कैटालिस्ट कभी भी, कैटालिस्ट कभी भी क्या होता है बेटा, खुद कंज्यूम होता ही नहीं रिएक्शन में। अगर ये कंज्यूम नहीं हो रहा है तो इसका कंसंट्रेशन चेंज नहीं होगा, और जब इसका कंसंट्रेशन चेंज नहीं होगा तो ये रेट को चेंज ही नहीं करेगा बेटा, ठीक है ना। तो ये चेंज नहीं करेगा रेट को, तो हमें इसे भी हटाना है। तो अब ये आपकी हो गई फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन, ठीक है जी। तो ये है स्यूडो ऑर्डर की रिएक्शन। स्यूडो वर्ड के दो ही केसेस में आएगा, जब रेट लॉ में या तो कैटालिस्ट आ जाए या रेट लॉ में एक ऐसी चीज़ आ जाए बेटा जिसका कंसंट्रेशन खूब ज़्यादा हो, या रेट लॉ में कोई ऐसी चीज़ आ जाए जिसका कंसंट्रेशन खूब ज़्यादा हो, जैसे बहाने से आपको कोई रिएक्शन दी है two A plus B gives product, है ना, आपसे बोल रहा है ये एक एलिमेंट्री रिएक्शन है, तो एलिमेंट्री रिएक्शन है तो आप इसका रेट लॉ क्या लिखोगे बेटा, आर इक्वल्स टू के ए का स्क्वायर इंटू बी, ठीक है, थर्ड ऑर्डर की रिएक्शन हो गई, ठीक है ना। सर ज़्यादा डाउट तो अब थ्योरी से ही क्लियर हो गए, वेरी गुड बेटा, अच्छी बात है। आप डाउट्स तो पूछो बेटा, डाउट्स का मैं मना नहीं कर रहा हूँ, आप क्वेश्चंस बोल रहे हो ना, मैं क्वेश्चंस बोल रहा हूँ कि क्वेश्चंस, ठीक है ना, आ रहे हैं अभी क्वेश्चन में। तो थ्योरी तो एक एक चीज़ बेटा, मैं तो खुद आपको चैप्टर का नाम लिख के एडवाइस दे के ही जा रहा हूँ। जैसे आपको अभी से बता दे रहा हूँ, अगला सेशन अब हमारा थर्मो का है बेटा, और आप लोगों को थर्मो में खूब डाउट होते हैं बच्चा, है ना, ठीक है। तो आप प्लीज़ थर्मो भी मतलब पूरा पढ़ के आइए, जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप पूछते जाओगे, मैं बताते चलूँगा बेटा ना। हम लोगों का अब तक आपको ट्रिक समझ में आ गई बेटा। हम शुरू के 45 मिनट्स लगभग थ्योरी का डिस्कशन कर रहे हैं, फिर अगले 45 मिनट्स में हम लगभग 25 क्वेश्चन डिस्कस कर ले रहे हैं, और 10-12 क्वेश्चन 15 क्वेश्चन में आपके लिए, ठीक है ना, ठीक है ना, वो होमवर्क के लिए दे ही जाता हूँ, ठीक है। तो अब अगर इसमें बोल देता बेटा कि what will be the rate law if B is in excess, अगर उसने बोल दिया है कि बी एक्सेस में है बेटा, तो जो चीज़ एक्सेस में होगी वो कभी भी रेट लॉ में पार्टिसिपेट नहीं करेगी, उसे हटा देना है। अब ये थर्ड ऑर्डर की है, तब आप इसे सेकेंड ऑर्डर की बोल दोगे। अब ये थर्ड ऑर्डर की, तब आप इसे सेकेंड ऑर्डर की बोल दोगे, ठीक है ना। तो इसे बोलते हैं स्यूडो ऑर्डर। जो चीज़ें बेटा रेट लॉ से, उन चीज़ों को हटा देना जो आपके रेट लॉ को, जो आपकी रेट को अफेक्ट नहीं करती हैं, that is the meaning of. तो whenever the actual order of reaction, the actual order of reaction is third order, but the working order, working order जो है बेटा वो फर्स्ट ऑर्डर है, इसी को हम स्यूडो ऑर्डर बोलते हैं। और टेम्परेचर कोएफिशिएंट किसी बच्चे ने बोला था बेटा, है ना, म्यू या अल्फा जिससे भी डिनोट कर दो। Temperature coefficient is basically the ratio of rate of reaction at two different temperature differing by ten degree Celsius. दस डिग्री सेल्सियस से अगर टेम्परेचर का डिफरेंस हो रहा है, है ना, थर्मो, बोथ थर्मोडायनेमिक्स थर्मोकेमिस्ट्री एक में ही पढ़ा दो। हाँ बेटा पढ़ाएंगे यार, देखो फाइनल टच रिवीजन को थोड़ा रिवीजन की तरह लो ना बेटा, फिर तो आप पूरा ईयर लॉन्ग ही ले लोगे यार। आप तो हर चीज़ बोल रहे हो, ये लिखाओ भी, ये स्लाइड भी दो, क्वेश्चन भी खूब दो, हम्म क्या क्या करें बताओ आप लोग। एक रिवीजन नाम है जब उसको, तो रिवीजन की तरह लो ना बेटा। रिवीजन कैसे होता है यार, डेढ़ घंटे में एक चैप्टर रिवाइज करा रहे हैं, कम तो नहीं है, ठीक है। तो इसे हम टेम्परेचर कोएफिशिएंट बोलते हैं बेटा। And for most of the reaction temperature coefficient की वैल्यू दो से तीन के बीच में होती है, मतलब दस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ाने पर रेट ऑफ रिएक्शन डबल या क्या हो जाती है आपकी, ट्रिपल हो जाती है, ठीक है ना, ठीक है। तो ये इतनी सारी चीज़ें मैंने बता दी बेटा। Now we are moving to questions. अब अब आपको क्वेश्चंस के थ्रू हमारे चालू हो रही कहानी। Which option is valid for zero order reaction, है ना। अब जीरो ऑर्डर रिएक्शन का टी थ्री बाय फोर और है ना टी वन बाय फोर और टी किसका रिलेशन पूछा है बेटा उसने, टी हाफ का। तो हमने कोई फॉर्मूला ऐसा नहीं लिखा है, बट हमें ये तो पता है बेटा कि जीरो ऑर्डर रिएक्शन की रेट टाइम के साथ चेंज नहीं होती, ठीक है। बोलो जल्दी से, आप आंसर बोलते चलो, अब कोई टाइम नहीं लगना चाहिए बेटा, ठीक है जी, अब कोई टाइम नहीं लगना चाहिए, धड़ाधड़ होगा। जीरो ऑर्डर की रिएक्शन की रेट टाइम के साथ चेंज नहीं होती, इसका मतलब क्या बेटा, कंप्लीट होने में ए नॉट बाय के लगा, आधा होने में ए नॉट बाय टू के लगा, तो अगर मैं वन फोर्थ होने में पूछूँगा तो ए नॉट बाय कितना लगेगा, फोर के। अगर मैं थ्री फोर्थ होने में पूछूँगा टाइम तो कितना लगेगा बेटा, three A naught by four K. तो आपको जो रिलेशन चाहिए तुरंत आप बता सकते हो क्या रिलेशन आ रहा है। टी हाफ जो है बेटा वो टी वन बाय फोर का क्या है, डबल है, तो हमारा आंसर सीधे सीधे कौन सा हो जाएगा, सी वाला। क्या आई मेरी बात सभी को समझ में? क्या आई मेरी बात सभी को समझ में? नाइस सर, मज़ा मज़ा आ रहा है, ठीक है ना। मज़ा नहीं आना चाहिए बेटा, समझ में आना चाहिए। मैं मज़ा देने के लिए तो ना खड़ा हूँ, उसके लिए तो कभी तो अकेले में मिलना तब दूँगा मज़ा में। हम्म ठीक है, क्लियर ये। चलो अगला क्वेश्चन बढ़े बेटा जल्दी से। ये बच्चा किसी ने बोला था ना कि सर वो वॉल्यूम वॉल्यूम चेंज वाले क्वेश्चन बताओ, ये आ गया। Rate of reaction between two reactants A and B decreases by a factor of four, rate four times कम हो गई है बेटा, ठीक है। If concentration of reactant B is doubled, तो बताइए ऑर्डर। अब इसका मैंने बोला ही था कि क्वेश्चन देखो, मैं तो मेरी तो इच्छा थी सीधे मैं पचास क्वेश्चन लाऊं, वो डिस्कस करूं और उसी में थ्योरी डिस्कस करूं, ठीक है ना। मेरी शुरू से एफ टी आर को इस बार चलाने का मूड यही था, बट फिर बाकी सभी ने जिस तरह से करा मैं उनके हिसाब से आ गया, नहीं तो मुझे लगता था पचास क्वेश्चन आपको समझाऊं, उसमें सब तरह के क्वेश्चन हो, थ्योरी हो, थ्योरी उसी में समझते चले, है ना। तो इनके लिए बेटा अब ये क्वेश्चन आ गया जिस भी बच्चे ने पूछा था, इनका सीधे सीधे बेटा एक फॉर्मूला लिख लेना, चेंज इन रेट, है ना। ये बेसिकली आपका इनिशियल रेट मेथड से ही आता है। Change in rate equals to change in concentration, change in concentration की पावर क्या बेटा, ऑर्डर, की पावर ऑर्डर। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है क्योंकि इसके ऊपर क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांस होते हैं बेटा। उसने बोला है रेट चेंज हुई है कितने फैक्टर से, है ना, decreases by factor of four, ये जरूर ध्यान रखना बेटा, मतलब आपको वन बाय फोर रखना है, ठीक है जी। वन बाय फोर गलत है बेटा किशोर तुम्हारा। और चेंज इन रेट बी का कंसंट्रेशन डबल करा है, उसके रिस्पेक्ट में ऑर्डर एन है बेटा। अब वन बाय फोर को क्या लिख सकता हूँ, फोर is nothing but two की पावर टू, मतलब टू की पावर माइनस टू, तो हमारे लिए एन की वैल्यू कितनी होगी बच्चा, माइनस टू। बॉम्बे है आंसर बी, ठीक है। तो ये है फॉर्मूला जिस भी बच्चे ने पूछा था, ये मेरा बनाया हुआ एक शॉर्टकट फॉर्मूला है, इससे कोई क्वेश्चन करो आपका तुरंत सही हो जाएगा। चलिए फॉर ए रिएक्शन वापस देखो इसी तरह का क्वेश्चन, नजरिया बदल दिया है। A to gives X B, concentration A का है two point two millimole, the rate was found to be इतना, है ना। ये अंडरलाइन करने की आदत मैंने आपको बार बार बोल रहा हूँ। On reducing concentration of A to half, A का कंसंट्रेशन हमने हाफ करा, तो अभी जो मैंने फॉर्मूला बोला था बेटा, हाफ की power N, change in change in concentration की power order, rate changes to point six. अब उसने आपको रेट चेंजेस टू पॉइंट सिक्स लिख दिया बेटा, तो आप खुद दिमाग लगाओ 2.4 से 0.6 होना कितने टाइम्स कम हो गए बेटा, रेशियो लो दोनों का, 2.4 टू 0.6 4, मतलब रेट भी वन फोर्थ हो गई, तो one by four, one by four को हम क्या लिखेंगे, वन बाय टू का स्क्वायर, तो हमारे लिए एन की वैल्यू कितनी हो गई बच्चा, 2, तो आपका आंसर हो गया बेटा बॉम्बे। हम्म, हमारा आंसर हो गया कितना, बॉम्बे। इसमें भी वही लॉजिक लग रहा है, बट ये प्रीवियस क्वेश्चन से थोड़ा सा डिफिकल्ट था क्योंकि वहाँ पर सीधे बोल दिया था decreases by factor of 4, यहाँ पर बोला नहीं है बेटा, इसलिए मैंने पर्पसली दोनों क्वेश्चन साइड बाय साइड रखे हैं कि इनिशियल रेट मेथड में, इनिशियल रेट मेथड में जो अभी आने वाला है क्वेश्चन उसमें ऐसा डाटा देता है बेटा, तो हमें उस डाटा से डरने की ज़रूरत नहीं है, हमें केवल रेशियो ले लेना है डाटा का, है ना। हो सकता है बेटा उसने यहाँ पर भी ए टू हाफ जो लिखा है वो हाफ में लिख के बहाने से 1.1 लिख लेता, तो हम हमेशा रेशो लेंगे, सुन लेना मेरी बात, रेशो से आपको पता पड़ जाएगा कितने टाइम्स चेंज हुआ है, और आप उसके बाद सीधे सीधे एक ही फॉर्मूला यूज़ करोगे, change in rate equals to change in concentration की पावर क्या बच्चा, ऑर्डर। चलिए अगला, इन फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन अगर के रेट कांस्टेंट है और initial concentration of reactant 0.5 है, then half life. First order की रिएक्शन का हाफ लाइफ कभी भी इनिशियल कंसंट्रेशन के ऊपर डिपेंड नहीं करता है बच्चा, ठीक है। इसका हाफ लाइफ हमेशा एल एन टू बाय क्या होता है, के, ठीक है जी, एल एन टू बाय के, ठीक है। तो इन्होंने तो कोई भी K is rate constant, initial concentration point five then half life, तो इन्होंने तो कोई भी फॉर्मूला सही नहीं दिया है बच्चा, है ना, कोई भी फॉर्मूला सही नहीं दिया है। हाँ, यहाँ पर ये मिसप्रिंट हो कि भैया ये के हो तो अलग बात है, 5 गलती से छप गया होगा, तो हमें एल एन टू बाई के। अब ये भी परेशान करने के लिए दे रहा है बेटा, ठीक है। आप लोग कितना भी बेटा कर लो sir, sir I only ask sir, thank you so much sir, short trick okay very बेटा, शॉर्ट ट्रिक्स तो मैं खुद ही बताते चलूँगा क्वेश्चंस में, ठीक है नी बेटा। बी नहीं है, मुझे पता था आप ज़बरदस्ती बी बोलोगे, ठीक है। यहाँ तो गलत कभी टिक नहीं करना बेटा, ध्यान देना। एल एन टू बाई के है तो वो एल एन टू बाई के होगा, लॉग टू बाई के क्यों हो जाएगा ज़बरदस्ती, कंसंट्रेशन से वो डिपेंड ही नहीं करता। ये देखो उन्होंने बहाने से L N two by L N two by K तो दिया है, साथ में कंसंट्रेशन भी दे दिया है, ठीक है ना, ठीक है। गलत कभी मत टिक करिए, ठीक। और आप भले कितने भी टफ क्वेश्चन करा दो सर, अच्छे क्वेश्चन करा दो, आपके नीट 2021 की डेट आ चुकी है बच्चा, और वो डेट आपकी 12 सितंबर है, आपके सामने ही है। और तब मैं मिलूँगा अपने इन्हीं एफ टी आर के क्वेश्चन के साथ और आपको दिखाऊंगा कि अगर आप इन्हीं क्वेश्चंस को सही कर ले जाते तो आपका सिलेक्शन है ना, वैसे भी आपका सिलेक्शन होगा बेटा पक्का, ठीक है। बट अच्छे ढंग से करते तो और अच्छी रैंक आती। ठीक, हाफ लाइफ मेथड फॉर ऑर्डर कैसे आता है? एनथ ऑर्डर की रिएक्शन से आता है बच्चा, है ना। एनथ ऑर्डर की रिएक्शन से जो अभी हमने फॉर्मूला लिखा था उसमें टी हाफ का फॉर्मूला निकालो और कांस्टेंट को हटा दो, तो T half is proportional to one by A की पावर एन माइनस वन आ जाएगा, है ना। Seventy five percent of a zero order reaction complete in four hour, तो eighty seven point five percent of same reaction will be completed in, बताइए, ठीक है ना। अगर इसे कंप्लीट होने में चार घंटे लगे, अभी मैंने बेटा आपको बता दिया, एक ट्रिक बता दी थी, है ना। क्या बता दी थी बेटा? पच्चीस परसेंट कंप्लीट, पचास परसेंट कंप्लीट, आप उस फॉर्मूले से भी कर सकते हो बेटा, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। पिचहत्तर परसेंट और हंड्रेड परसेंट, ठीक है ना। अब पचहत्तर परसेंट को कंप्लीट होने में चार घंटे लगे हैं, ये हमें बोल रहा है। तो अब बोल रहा है बेटा, ठीक है ना, कि सेवेंटी फाइव परसेंट रिएक्शन को कंप्लीट होने में eighty seven point five percent को कितना कंप्लीट होने में समय लगेगा। अब पचहत्तर परसेंट को चार घंटे लगे हैं बच्चा, जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, ठीक है, ठीक है। आ गई मेरी बात समझ में? अगर आपको फॉर्मूले से करना है बेटा तो फॉर्मूले से करो। एक बार मैं फॉर्मूले वाली अप्रोच भी बताता हूँ। ए टी बराबर ए टी बराबर ए नॉट माइनस के टी, ठीक है, ठीक है जी। तो अगर हमने ए टी को पचहत्तर परसेंट कंप्लीट हो गई, ए टी को सौ माना तो बचा पच्चीस माइनस के और टाइम है फोर। तो यहाँ से आपको पहले के निकालना है बेटा, ठीक है ना, सेवेंटी फाइव बाय फोर। अब eighty seven point five percent complete हो रही है, मतलब बचा है twelve point five equals to hundred minus seventy by five by four into T. तो ये हंड्रेड जब उधर जाएगा बेटा एट्टी सेवन पॉइंट फाइव, तो टी की वैल्यू हो जाएगी four into eighty seven point five upon seventy five. क्या आ रही है मेरी बात समझ में सभी को? ठीक है ना। इससे अगर हम सॉल्व करते हैं बच्चा, ठीक है ना, सेवेंटी फाइव और एट्टी सेवन पॉइंट फाइव, इसको सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये डेढ़ आ, आ ही रहा है आपका लगभग, ये रेशो है ना, थ्री बाई टू आ जाएगा, उससे आपका आंसर आ जाएगा कितने आवर, सिक्स आवर। बट आप इसे ओरली भी करना चाहते तो इस दिमाग से लगा सकते थे बेटा कि यहाँ तक आने में अगर चार घंटे लगे हैं तो इसके आगे आने में बेटा कितना टाइम लगता, दो घंटे हो नहीं सकता है, बीस घंटे हो नहीं सकता है, आठ घंटे और छः घंटे में से केवल कौन सा हो सकता है बेटा, छः घंटे ही हो सकता है, ठीक है। चलिए, the correct difference between first and second order reaction is that. आइए देखते हैं भैया, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, है ना। T eighty seven point five percent equal to three T half, बेटा ये फर्स्ट ऑर्डर का होता है, ये फर्स्ट ऑर्डर का है बेटा, जो अभी आने वाला है, जीरो ऑर्डर का नहीं है ना, जीरो ऑर्डर का नहीं होता है, ध्यान देना। First order reaction can be catalyse, second order reaction can not be catalyse, गलत। कैटालाइज तो किसी में भी डाल सकते हैं बेटा। Half life of a first order reaction does not depend on A, half life of a second order reaction does depend on A. तो उसने करेक्ट डिफरेंस, ये करेक्ट है बेटा, बट स्टिल घर में बैठे हैं तो ऑप्शन सी भी पढ़ेंगे। Rate of first order reaction does not depend on reactant concentration, ठीक है। Rate of reaction second order does depend on reactant concentration, ये भी सही है बेटा, ठीक है। The rate of sorry rate of reaction first order does not depend, sorry गलत हो गया, रेट तो दोनों की डिपेंड करती है, ठीक है। Rate of first order reaction does depend on concentration of reactant और सेकंड ऑर्डर की डज नॉट डिपेंड, ये भी गलत। घर में बैठे हैं फुर्सत में बेटा तो पढ़ लो, ठीक है, अदरवाइज नहीं। हाँ three by two into four बिल्कुल सही है बेटा, आप डायरेक्ट शॉर्टकट फॉर्मूला भी बना सकते हो। तो सिक्स का आंसर हो गया बेटा बॉम्बे, ठीक है। चलिए अगला एक्टिवेशन एनर्जी का question, energy of activation of forward reaction पचास है, enthalpy change for the forward reaction is बीस है, तो एंथैल्पी चेंज ऑफ बैकवर्ड। अब ये इतने सिंपल सिंपल क्वेश्चन आपके पी वाई क्यू के हैं बेटा, उन्नीस बीस तक के क्वेश्चन मैंने ले लिए एम्स के, ए I P M T के, जो जो मुझे अच्छे लगे, हर तरह की वैरायटी आ जाए। तो हमारे पास सीधे सीधे फॉर्मूला क्या था बेटा, डेल्टा एच जो ट्वेंटी है इक्वल्स टू ये फॉरवर्ड जो पचास है बेटा और माइनस ये किसका बेटा बैकवर्ड। तो यहाँ से ये बैकवर्ड ये इधर गया, पचास माइनस बीस, सीधे सीधे आंसर कितना हो गया बेटा तीन सौ, ठीक है ना। सीधे सीधे आपका आंसर हो गया कितना बच्चा तीन तीस किलो जूल आपका ए वाला आंसर है, ये रहा आंसर हमारा। तो इतनी फटाफट क्वेश्चन होने वाले बेटा, इन थर्टी फाइव क्वेश्चंस को करने में आपको हार्डली बीस मिनट लगने चाहिए। और अगर आप इनके शॉर्टकट समझ ले रहे हो तो फिर आप कोई भी शीट कर रहे हो बेटा, जो भी आपके पास पुराना मटेरियल होगा तो उनके क्वेश्चन भी आपसे बेटा इसी टाइम लिमिट के साथ करो। पचास क्वेश्चन का टारगेट पच्चीस मिनट रखा करो, ठीक है। पचास क्वेश्चन का टारगेट पच्चीस मिनट रखा करो, बस इतना सुन लो अभी से, उससे ज़्यादा नहीं। पच्चीस मिनट में हो जाने चाहिए हमारे क्वेश्चन, ठीक है। आइए, which one of the following statement for the order of reaction is incorrect. अब ये पुराना क्वेश्चन है बेटा, कॉम्पिटिटिव एग्जाम का, जेई में भी आया हुआ है, नीट में भी आया हुआ है। Order is not influenced by the stoichiometric coefficient of the reactant, है ना, वो नॉट करेक्ट, इनकरेक्ट बोल रहा है बेटा, तो पहला तो करेक्ट है, ऑर्डर को स्टोइचियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से कोई लेना देना नहीं है। Order of reaction is sum of power of concentration terms of the reactant to express the rate of reaction, ये भी सही है बेटा। अगर हम हमारा rate law expression R equals to K, A की पावर एक्स, बी की पावर वाई लिखते हैं बच्चा, तो यहाँ से हम ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कितनी बोलेंगे हमारी, X plus Y. Order of reaction is always whole number, यही हमारा आंसर है बेटा। ऑर्डर का जरूर नहीं होल नंबर हो, वो तो फ्रैक्शनल भी हो सकती है, है ना। Order can be determined only experimentally, this is also correct. तो इसलिए हमारा करेक्ट आंसर इसका मतलब ऑर्डर के बारे में इनकरेक्ट ऑप्शन सी है, ठीक है जी। चलिए आइए, मैकेनिज्म वाला कोई बच्चा डाउट पूछ रहा था बेटा, आ गया देखिए। The reaction of hydrogen and iodine monochloride is given as this. This reaction is of first order with respect to H two and I C L gas. मतलब इसका मैकेनिज्म क्या होना चाहिए बेटा, R equals to K concentration of H two into concentration of I C L, है ना। किसी बच्चे ने बेटा अभी लिखा था कि सर मुझे मैकेनिज्म वाला समझ में नहीं आया है, वो देखिए आपके सामने आ चुका है बेटा क्वेश्चन, अब देखिए उसको, ठीक है। अब वो कह रहा है हमारे पास दो मैकेनिज्म है, पहला मैकेनिज्म वन, दूसरा मैकेनिज्म टू। पहला मैकेनिज्म बेटा एक सिंगल स्टेप में हो रहा है, है ना, ठीक है जी, सिंगल स्टेप में हो रहा है एट्थ का ऑप्शन ए तो सही होगा ना फॉर एलिमेंट्री रिएक्शन बेटा। तो अगर नहीं लिखा है तो हम एलिमेंट्री थोड़ा ना मानेंगे किसी भी रिएक्शन को, है ना। अगर कुछ नहीं लिखा है बेटा तो हम एलिमेंट्री थोड़ा ना मानेंगे, ठीक है। चलो नाइन्थ में सब आओ जल्दी से, नाइन्थ अच्छा क्वेश्चन है बेटा, नाइन्थ क्वेश्चन को देखो जल्दी से सभी, ठीक है। तो क्या मैकेनिज्म ए सही हो सकता है, जल्दी से बताओ। क्या मैकेनिज्म ए सही हो सकता है, जल्दी बताओ, बोलो, जवाब दो तो मैं आगे बढ़ूं। हम्म, ठीक है ना। ए क्यों नहीं सही हो सकता बेटा, मेरा क्वेश्चन ये है ना। ए अगर सही होता बेटा, सिंगल स्टेप में लिखा है सर, एक फर्स्ट ऑर्डर वाले रिएक्शन को समझने में प्रॉब्लम होता है जो बार में, लेकिन फर्स्ट ऑर्डर उसको कैसे करें सर। एक फर्स्ट ऑर्डर वाले रिएक्शन को समझ में प्रॉब्लम हो, होता जो दो बार में हो रहा है, लेकिन फर्स्ट ऑर्डर उसको कैसे करें, पता नहीं बेटा क्या लिखा है, मेरा तो सर नोच नोच लूँगा, है ना, है ना। फर्स्ट वाला बिल्कुल ही नहीं हो सकता बेटा, क्योंकि सिंगल स्टेप में लिखा है, मतलब ये रिएक्शन सिंपल मान रहा है वो, है ना। अगर मैकेनिज्म लिख दिया है कि ये है, ठीक है, और तो उसे सिंपल मान रहा है, सिंपल मान रहा है तो आईसीएल का कोएफिशिएंट 2 है, आईसीएल का कोएफिशिएंट 2 है तो ऑर्डर भी 2 होना चाहिए, मतलब ये तो सही हो ही नहीं सकता है बेटा। अगर हम एग्जाम में बैठे हैं बेटा तो सीधे सीधे हम बोलेंगे हमारा आंसर 2 ही है, ख़त्म, ठीक है ना, ख़त्म। तो हम यहाँ पे बोलेंगे कि हमारा मैकेनिज्म केवल बी वाला सही है। तो मैकेनिज्म वाले क्वेश्चन आपके नीट में कभी भी टिपिकल आ ही नहीं सकते बेटा, ध्यान रखना, बिल्कुल सिंपल सिंपल से क्वेश्चन आएंगे। अब देखो हम घर में बैठे हैं तो हम इसको भी समझ लें बेटा। फर्स्ट स्टेप उसने स्लो दे दी है, what I have told you, अगर पहली स्टेप स्लो हो जा रही है, जो भी रिएक्टेंट साइड में आ रहे हैं और जो भी ऑर्डर आ रही, जो भी उनका कोएफिशिएंट है उसे ऑर्डर में ले जाओ, देखो आप यही एक्सप्रेशन लिखते हैं, है ना। अगर सेकेंड वाली स्टेप स्लो होती बेटा तो ये जो एच आई है, हमें एच सी एल और आई टू बनाना है बेटा, एच आई तब मेरे लिए क्या हो जाता है, रिएक्शन इंटरमीडिएट, है ना। अब यहीं पर मैं मान ले रहा हूँ, ये क्वेश्चन तो खत्म हो गया बेटा, बट जिसको डाउट था बेटा मैं उनके लिए इसको कर रहा हूँ कि अगर मैं मान लेता हूँ कि मेरी सेकंड स्टेप स्लो होती तब मैं रेट लॉ लिखता R equals to K concentration of H I into concentration of H C L.
अभी मैंने बोल दिया बेटा आपको कि एच आई रिएक्शन इंटरमीडिएट है और रिएक्शन इंटरमीडिएट कभी भी रेट लॉ में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता बेटा, इसे हटाना पड़ेगा। और हटाने का तरीका ही होता है बेटा कि तब ये रिएक्शन फर्स्ट वाली रिवर्सिबल होनी चाहिए थी, ठीक है, रिवर्सिबल होनी चाहिए थी बच्चा। अगर गलती से नहीं भी दे तो वो उसकी मिस्टेक है बेटा, आप उसे रिवर्सिबल मानना। रिवर्सिबल मानोगे तो आप इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन क्या लिखोगे, है ना, आई एच सी एल ऊपर, एच आई भी ऊपर, नीचे क्या बेटा एच टू और आई सी एल, ठीक है। अब आपको यहाँ से एच आई को हटाना है तो एच आई की जगह क्या लिखते हैं आप, के इक्विलिब्रियम, एच आई में डायरेक्ट लिख रहा हूँ यहाँ से ना, इंटू एच टू भी आता बच्चा, इंटू आई सी एल भी आता और नीचे एच सी एल भी आता और साथ में आई सी एल यहाँ पर और आता, तब यह क्वेश्चन और अच्छा और टफ हो जाता बेटा, है ना। सर मैकेनिज्म ए क्यों नहीं ले सकते हैं प्लीज़ एक बार, अरे यार क्या नोच लेते हो तुम लोग, हैं हैं? अगर सिंगल स्टेप में रिएक्शन लिखी है तो सिंपल रिएक्शन हो गई, सिंपल रिएक्शन के लिए ऑर्डर और कोफिशिएंट बराबर होने चाहिए, तो इसका है और कोफिशिएंट टू, तो इसकी ऑर्डर भी टू होनी चाहिए थी, तो हो ही नहीं सकता ये, जब उसने ऊपर लिख दिया है कि फर्स्ट ऑर्डर एच टू के रिस्पेक्ट में, first order first order I C L के रिस्पेक्ट में, उसमें तो ना फास्ट कहा है। हाँ इसमें नहीं कहा है बेटा, मैं कह रहा हूँ अगर इसे स्लो इसे फास्ट कर दूँ तब ये क्वेश्चन और टफ हो जाता और तब इसका मैकेनिज्म ये होता है ना। इसीलिए हम बोलते भी है बेटा कि रेट लॉ में प्रोडक्ट भी आ सकता है। अब देखो एच सी एल प्रोडक्ट था बट रेट लॉ में आ गया है, तो ये एक परफेक्ट एग्जाम्पल है, इससे मैकेनिज्म का आइडिया रखना। और मैंने तो रूल ही बोल दिया आपको बेटा, अब अगर आप उस रूल को समझ सकते हो तो सुन, सुन लो कि अगर फर्स्ट स्टेप स्लो है तो कुछ नहीं करना है, ठीक है, फर्स्ट स्टेप स्लो है तो कुछ नहीं करना है, बट सेकंड स्टेप स्लो है तो जो सेकंड स्टेप में इंटरमीडिएट आ रहा है उसे हटाने के लिए फर्स्ट स्टेप का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लिख लेना। इतना ही मेरे पास नॉलेज है बेटा, और इससे आज तक मेरा कोई क्वेश्चन ज़िंदगी भर रुका नहीं है, आपका भी नहीं रुकेगा, ठीक है। चलिए फॉर द रिएक्शन अगर D N H three by D T की वैल्यू इतनी है तो D H two by D T की वैल्यू बताओ, है ना। इसका कोफिशिएंट थ्री है बेटा, इसका कोफिशिएंट कितना है टू, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे, D H two by D T कितने टाइम्स हो गया बेटा, थ्री बाई टू टाइम्स, है ना, क्योंकि इनका खुद का कोफिशिएंट नीचे जाता है, तो टू एन एच थ्री का कोफिशिएंट नीचे गया, एच टू का कोफिशिएंट ऊपर चले गया, इनटू दिस वैल्यू मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आंसर हो गया बेटा। ये आपके ही क्वेश्चन है पुराने बेटा, मैं तो कुछ नहीं कर सकता हूँ, है ना, आप ही के पुराने क्वेश्चन है बस, मैं तो कुछ नहीं कर सकता हूँ, मैं तो एक जरिया मात्र हूँ, ठीक है। तो ये हो गया, है ना। और ये मैं बता दे रहा हूँ ये पी वाई क्यू है, इसलिए आप इतना बोल रहे हो सर और अच्छे क्वेश्चन कराओ ये करो, मैं नहीं बताता पी वाई क्यू तो आपको यही क्वेश्चन अच्छे लगने लग जाते। तो हम लोग ना लालची खूब है बेटा और अनसेटिस्फाइड हैं, जितना मिल रहा है बेटा संतोषी सदा सुखी, उसमें सुख रहने की आदत डालोगे। अब देखो टेंथ का कोई आंसर सी बोल रहा है बेटा, है ना, अगर वॉल्यूम बेटा आप कब से एक ही चीज़ पूछ रहे हो बी अंजना कुमार, अगर वॉल्यूम को 4 टाइम्स इंक्रीज करा है तो ऑटोमेटिकली कंसंट्रेशन 4 टाइम्स डिक्रीज हो जाएगा बेटा, क्योंकि concentration is moles by volume. इन सभी क्वेश्चंस के जवाब मैं दे चुका हूं बेटा, यही फॉर्मूला लगेगा, change in rate, change in rate should be equals to change in concentration की पावर ऑर्डर, सबका यही फॉर्मूला है। और कंसंट्रेशन वॉल्यूम का रिलेशन एक दूसरे के इन्वर्सली है, तो अगर वॉल्यूम 4 टाइम्स आप कम कर रहे हो तो आप कंसंट्रेशन 4 टाइम्स बढ़ा रहे हो, बस इतना सा लॉजिक लगना है, ठीक है जी। चलो आगे बढ़ते हैं बच्चा। For the reaction the value of rate of disappearance of N two O five is given as this, the rate of formation of N O two and O two is respectively, है ना। जितना मिल रहा है वही सही है बेटा, वही संतोषी सदा सुखी होना चाहिए। आप तो अब बोल रहे हो कि ये भी कर दो वो भी कर दो, पूरे 2 महीने तक हमें पढ़ाते रहो। What we have committed F T R 30 days का कोर्स है, उतना हम पूरा कर रहे हैं बेटा। 1.5 घंटे का लाइव लेक्चर मिल रहे हैं, अच्छे अच्छे क्वेश्चन करा रहे हैं, बट स्टिल आप लोग बोलोगे कि नहीं सर अब तो आप 2 महीने तक हमको पढ़ाते ही रहो, ये करते रहो, हमें मटेरियल और दो, है ना। तो ये थोड़ा सा बेटा लालची में दोनों, जितना कोर्स का कमिटमेंट है बेटा, और आपके पास और कोर्सेज है, you can purchase them, अगर आपको लगता है हमें और करना है तो इतना तो बेटा आपको भी करना पड़ेगा ना, ठीक है। चलो तो अब इसमें क्या क्वेश्चन है बेटा, एन टू एफ का, एन टू ओ फाइव का कोएफिशिएंट, एन टू ओ फाइव का कोएफिशिएंट कितना है बेटा 1, जबकि इसका कोएफिशिएंट है 2, तो हम R, R N two O five equal to one by two of R N O two लिखते हैं, मतलब ठीक है ना, ठीक है ना। और एन ओ टू की बात करें तो बेटा किसी में किसी का देखो मैं नाम तो पढ़ भी नहीं रहा हूँ बेटा, है ना, बी अंजना कुमार, अच्छा आपका पढ़ लिया था इसलिए आप नाराज हो गए क्या, नाराज हो गए क्या बी अंजना कुमार, है ना, नाराज मत होना बेटा। तो जो एन टू ओ फाइव की रेट है बेटा उसको डबल कर दो तो एन ओ टू की आ जाएगी, और डबल करोगे तो 6.25 का डबल 12.5, बट उसने 1.25 कर दिया इंटू टेन की पावर माइनस टू, मतलब आंसर बी या डी में से होगा बेटा। और ओ टू का कोएफिशिएंट चूंकि हाफ है बेटा तो इसका भी हाफ होगा, 6.25 का हाफ हो जाएगा आपका कितना, 3.125, 3.125 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, मतलब ऑप्शन हो गया करेक्ट कौन सा बेटा, बॉम्बे वाला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चा, Bombay answer. During the decomposition of H2O2 to give oxygen, 48 gram of O2 is formed per minute at a certain point of time. Rate of formation of water at this point. ये अच्छा क्वेश्चन है बेटा, क्योंकि मास से रिलेट कर दिया है उसने, है ना। तो आप पहले रिएक्शन जरूर लिख लो। हमें पता है एच टू ओ टू का एक्वस सॉल्यूशन हाईली अनस्टेबल होता है, ठीक है, और वो डिस्प्रपोर्शनेशन शो करके वाटर और ओ टू में टूट जाता है बेटा, तो इस तरह से टूटा। अब अगर मास में क्वेश्चन हो बेटा, जो यहाँ पर है, ये क्वेश्चन डालने का पर्पस भी यही था कि मास में बताना, ठीक है। तो प्लीज़ ध्यान देना बेटा, ये जो टू है वन है, ये मोलर कोएफिशिएंट है, मास के नहीं। तो आपको क्या लॉजिक लगाना है, है ना, one by two of R H two O equals to R O two, मतलब पहले तो टू करना है आपको, ठीक है ना, ओ टू की रेट को टू से मल्टीप्लाई करना है। अब रूल सुन लो बेटा, जिसका दिया गया है फोर्टी एट दिया है ना, इसको इसके मोलर मास से डिवाइड करो, और जिसका पूछा है बच्चा एच टू ओ का, उसके मोलर मास से मल्टीप्लाई करो। अगर मास का क्वेश्चन आ जाए एक लाइन में करना बच्चा, बाकी आपकी मर्जी है। ये थ्री हो गया बच्चा, ये टू हो गया, और टू और टू आपका कैंसिल, एट थ्री जा फिफ्टी फोर ग्राम पर मिनट, है ना। बट अब उसने उसमें भी चालाकी कर दी बेटा, उसने वापस मोल में पूछा है, तो फिफ्टी फोर को वापस एटीन से डिवाइड करोगे तो थ्री हो जाएगा। मेरा बीस साल का अनुभव मैं आपको बता दूं बेटा, ठीक है ना, मेरा बीस साल का अनुभव मैं बता दूं आपको कि क्या होगा कि मास वाले क्वेश्चन में मैंने देखा है बच्चा हमेशा गड़बड़ करता है, मैंने इसलिए पर्पसली ये क्वेश्चन डाला है। अगर मास में पूछता तो भी आपको पता रहे। रूल क्या बोला मैंने, पहले जो रेट लॉस है आप लिख सकते हो वो लिखो, जिसका मास दिया है बेटा उसके मोलर मास से डिवाइड करो, और जिसका पूछा है उसके मोलर मास से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है जी। चलिए रिवर्स आपका आंसर हो गया डी, है ना। अब endothermic reaction which have high activation energy for the forward reaction, बताइए कौन सा प्लॉट होगा। अगर उसने एंडोथर्मिक रिएक्शन बोली है बेटा तो रिएक्टेंट नीचे प्रोडक्ट ऊपर, रिएक्टेंट नीचे प्रोडक्ट ऊपर, है ना, तो ग्राफ आपका सी और डी में से हो सकता है। बट उसने साथ में कंडीशन डाल दी हाई एक्टिवेशन एनर्जी, मतलब पहाड़ी खोर ऊपर होनी चाहिए, पहाड़ी ऊपर केवल ऑप्शन सी में है बच्चा, ये दोनों तो हो ही नहीं सकते ए और बी क्योंकि दोनों एक्सो के हैं, ठीक है, इसलिए हमारा थर्टीन का आंसर हो गया सी, ठीक है, खत्म। आगे बढ़े बच्चा, अब देखिए उसने एक्सप्रेशन तक पूछे हैं बेटा, the equality relationship between N H three और H two by D T में, तो आपको ये वन बाय टू करो बेटा, ये वन बाय थ्री, तब ये दोनों बराबर है। अब चेक कर लो बेटा, D N H three by D T को मैं टू बाय थ्री ऑफ क्या लिख दूंगा, D H T by D T, है ना, two by three of D H two by D T, but साथ में कौन सा साइन भी होना चाहिए बेटा, एक जगह प्लस एक तरफ क्या होना चाहिए माइनस। क्या मेरी बात आ रही है सभी को समझ में? तो हमारा करेक्ट ऑप्शन आपका है ना यहाँ पर बी होगा, ये प्लस बट बी के लिए बेटा माइनस शायद उन्होंने मिस कर दिया है, वो लगा देना। तो इतना सिंपल सा क्वेश्चन भी उन्होंने आपसे पूछा हुआ है बेटा, आप उसे भी करें, ठीक। चलिए ठीक है, बी आंसर खत्म। अब for a first order reaction the reaction rate at a reactant concentration point zero one molar is found to be इतना, तो half life period of reaction बताओ। अगर रेट दे दी है बेटा तो मैंने क्या बोला, रेट दे दी है तो फॉर्मूला क्या यूज होगा, R equals to K into A. Rate दे दिए तो R equals to K into A, two into ten की power minus five is rate, ठीक है ना, इक्वल्स टू के अननोन है और ये point zero one that is ten power minus two. यहाँ से आपको के पता पड़ा बेटा, टू इंटू टेन की पावर कितना, माइनस थ्री। अब आपसे उसने टी हाफ पूछा है, क्या फॉर्मूला होता है टी हाफ का, एल एन टू बाई के, मतलब एल एन टू को मैं पॉइंट सेवन ले लूँ बेटा, अपॉन टू इंटू टेन की power minus three, minus three नीचे से ऊपर जाके इसे सात सौ बनाएगा और सात सौ बाय दो मतलब साढ़े तीन सौ आपका आंसर हो गया। ठीक है जी, तो फिफ्टीन का आंसर हो गया दिल्ली। ठीक है, एक बच्चे ने बेटा रिवर्सिबल रिएक्शन का रेट लॉ का एक्सप्रेशन पूछा था, है ना, वो मैं बता देता हूँ जरूर। मान लीजिए A two gives to A, है ना, ये रेट कांस्टेंट है के वन, ये रेट कांस्टेंट है के टू, ये पूछ सकता है बेटा ना, नीट में पूछा भी गया है। ठीक है, शायद मैंने इसे ऐड नहीं करा, जो चीज़ मैंने ऐड नहीं करी बेटा उसको तो मैं ज़रूर बता दूं क्योंकि आपके डाउट नहीं रहना चाहिए। फोर्टीन में नो ऑप्शन इज करेक्ट, हाँ ऑप्शन करेक्ट नहीं था बेटा, वो माइनस कर दिया ना मैंने, करेक्शन बता दिया। हाँ अब इसमें देखो क्या होता है बेटा, अगर आपसे अगर आपसे minus of D A two by D T का एक्सप्रेशन पूछ रहा है, ठीक है जी, तो ए टू दो रिएक्शन में आ रहा है बेटा, फर्स्ट में भी सेकंड में भी। फर्स्ट में वो रिएक्टेंट है तो हम बोलेंगे K one into A two, ठीक है, और सेकंड में वो प्रोडक्ट है बेटा तो बीच में माइनस साइन आएगा, ठीक है, और के टू इंटू ए का स्क्वायर, के टू इंटू ए का स्क्वायर। अभी जस्ट मैं ट्वेल्व थर्टीन का एक बैच लेके आ रहा हूँ बेटा जेई का, उनका लाइव डाउट सेशन था, वहाँ पे भी एक क्वेश्चन आया था, जेई मेंस 2019 का क्वेश्चन था ये, और उसमें उन्होंने D A by D T की वैल्यू पूछी थी। ठीक है जी, D A by D T की वैल्यू पूछी थी। अब ऑप्शन में क्या था बेटा, वो मैंने बच्चों को ट्रिक बताई, सब बच्चे बिल्कुल मंत्रमुग्ध हो गए ना। चार जो ऑप्शन नीचे दिए थे बेटा, अगर वो D A by D T की वैल्यू पूछ रहा है तो ए का ऑप्शन कितना है टू, ठीक है, तो के वन में भी टू आएगा, के टू में भी टू आएगा, दोनों में टू टू आना ही था, कंफर्म है। ठीक है, ए टू का ऑप्शन वन है तो के वन के टू में वन वन आएगा। ठीक है, ये जरूर ध्यान रखें। यहाँ पर बेटा जो कोफिशिएंट है वो पावर में जाएगा तो ए की पावर टू और ए टू का कोफिशिएंट वन है तो ए टू की पावर वन। अब अगर D A by D T की बात कर रहे हो तो के वन की जगह हो जाएगा टू के वन ए टू और minus two K two into A square, ये रहा। बस इतना सा ध्यान रखें बच्चा, ये रिवर्सिबल रिएक्शन जिस भी बच्चे ने पूछा था बच्चा, ये रहा, आई होप समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ें बेटा, फिफ्टीन के बाद sixteen. For the reaction R अगर ये है unit of rate of reaction and rate constant. अब रेट ऑफ रिएक्शन का अब देखो यूनिट के ऊपर भी क्वेश्चन आए हुए हैं। क्या था जनरल फॉर्मूला, मोल पर लीटर की power one minus N, N था ऑर्डर, तो अगर थ्री बाय टू रख दिया बेटा, पहला उसने रेट ऑफ रिएक्शन का बोला है, रेट ऑफ रिएक्शन की यूनिट मोल पर लीटर पर सेकेंड, ठीक है ना।
सब जगह तीन जगह सही है बेटा, ये हो ही नहीं सकता। अब यहाँ से बेटा अगर ऑर्डर थ्री बाय टू है तो मोल पर लीटर की पावर माइनस हाफ होगा, मतलब मोल की पावर तो माइनस हाफ बट लीटर की पावर हाफ, मतलब ऑप्शन ए करेक्ट हो गया। तो सिक्सटीन का आंसर है ए आपका। ठीक है जी, खत्म। चलिए थोड़ा स्पीड में करते हैं अब। In zero order reaction for every ten degree size, जिस बच्चे ने टेम्परेचर कोएफिशिएंट खूब बार पूछा था, देखो आ गया क्वेश्चन। एवरी टेन डिग्री राइज पर रेट डबल हो रही है, मतलब उसका टेम्परेचर कोएफिशिएंट टू है बच्चा। अब वो बोल रहा है अगर टेम्परेचर को हमने सीधे हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, है ना, ये डिग्री होना चाहिए, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से थाउजेंड डिग्री सेल्सियस बढ़ा दिया तो rate of reaction will be, है ना, डायरेक्ट फॉर्मूला लिख लेना बेटा। अगर टेम्परेचर इतना ज़्यादा चेंज कर रहा है तो R T plus delta T upon R T, है ना, टी इनिशियल टेम्परेचर है बेटा, ठीक है, equals to temperature coefficient mu की power delta T by ten, temperature coefficient mu की पावर डेल्टा टी बाय क्या आपका टेन, ये होता है बच्चा हमारा तरीका, ठीक है। बट इस क्वेश्चन में मुझे बेटा थोड़ा सा मिसप्रिंट लग रहा है, increase from hundred degree Celsius to thousand, मतलब आर टी आपका हंड्रेड है और ये हो गया बेटा, है ना, कितना, डेल्टा टी की वैल्यू नौ सौ हो गई, और नौ सौ हो गई तो नौ सौ बाय दस मतलब टू की पावर नाइन्टी, ये तो पॉसिबल ही नहीं है बेटा, है ना। थोड़ा सा मुझे इस क्वेश्चन में मिसप्रिंट लग रहा है, ठीक है। फ्रॉम हंड्रेड डिग्री सेल्सियस टू कितना है आंसर इसका, कितना है हम चेक करें उससे, पाँच सौ बारह है बेटा, है ना। पाँच सौ बारह का मतलब होता है टू की पावर कितना, नाइन, तो मेरे हिसाब से यहाँ मॉडिफिकेशन करना है बेटा, ये वन नाइन्टी डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। अगर ये वन नाइन्टी होता तो डेल्टा टी की वैल्यू नाइन्टी होती, नाइन्टी बाय टेन टू की पावर हो जाता बेटा नाइन, ठीक है, और टू की पावर नाइन पाँच सौ बारह होता है, ठीक है। तो एक मिसप्रिंट है, उसे सही कर लेना। चलो, if the reaction A and B are given with same temperature and same concentration but rate of A is double than B, ठीक है, pre exponential factor is same for both the reaction, the difference in the activation energy. अच्छा क्वेश्चन है, देखो बेटा, रेट सेम टेम्परेचर पर सेम कंसंट्रेशन है, रेट ए की डबल है, जिसकी रेट डबल होगी बेटा, rate of A is double of rate of B, उसका रेट कांस्टेंट भी डबल होगा, तो K of A is two times of K of B. अब के ऑफ ए को क्या लिखोगे, ए इंटू ई की power minus E A by R T, है ना, equals to what, A two तो है ही बेटा, इंटू ए ई की power minus of E B by R T, ठीक है। ए उसने खुद ही बोल दिया बेटा सेम है, तो ई की power minus of E A by R T, है ना। उसने किसकी वैल्यू पूछी है बच्चा, pre exponential same for both the reaction, है ना, उसने किसकी वैल्यू पूछी है, E A minus E B की। It is equals to two, कोई अगर इधर है तो ई की पावर क्या लिख सकते हैं बेटा, minus of E B by R T की पावर, ये टू लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ, नहीं यहाँ गलत कर रहा हूँ बेटा मैं, टू यहीं रहेगा, है ना। तो हम एंटी लॉग लें, तो एंटी लॉग लेंगे तो minus C A by R T is L N two और minus of E B by क्या बेटा आर टी, ठीक है। अब उसने ई ए माइनस आपसे ई बी की वैल्यू पूछी है बच्चा, पहले मैं पूरी इक्वेशन को आर टी से मल्टीप्लाई कर दूँ, ठीक है। तो हमारे और साथ में क्या माइनस बी, तो हमारा आंसर हो गया minus of R T L N two. जहाँ डिग्री लगाना है वहाँ हंड्रेड होगा शायद। अब बेटा जो भी हो देखो है ना, अभी मैंने जो आंसर आ रहा है वो वन नाइन्टी से आना चाहिए, मैंने मॉडिफिकेशन बता दिया है, चेक कर लेना एक बार ना, ठीक है। तो ये एक टफ क्वेश्चन था बेटा, देखो आप अच्छे क्वेश्चन बोल रहे हो ना, तो बीच बीच में अच्छे क्वेश्चन खुद ही आ रहे हैं। ये रहा आपका अच्छा क्वेश्चन कि किस तरह से आपको इस इक्वेशन को सॉल्व करना था, ठीक। चलिए, what is the activation energy for a reaction if it rate double when temperature is raise from twenty से थर्टी फाइव, है ना। ये है तो सिंपल क्वेश्चन बेटा, बट इसमें कैलकुलेशन मिस्टेक करते हैं, मैंने इसलिए डाला है। रेट डबल मतलब एल एन के अंदर हो गया टू, ठीक है, इक्वल्स टू एक्टिवेशन एनर्जी निकालनी है by R, since kilo joule per mole में है। पहली कैलकुलेशन ट्रिक बताऊंगा बेटा कि आर को बजाय एट पॉइंट थ्री वन लेने के two twenty five by three ले लेना, into one by T one, बीस डिग्री सेल्सियस का मतलब टू नाइन्टी थ्री, ठीक है ना, और पैंतीस डिग्री सेल्सियस का मतलब तीन सौ आठ, ठीक है। अगर आप एलसीएम लेते हो, एल एन टू को पॉइंट सेवन लो, पच्चीस बाय तीन ये मल्टीप्लाई हुआ बेटा, to ninety three, three zero eight ये भी गया, और इन दोनों का डिफरेंस बेटा पंद्रह नीचे आया, ये एक्टिवेशन एनर्जी है, ठीक है। अब कैलकुलेशन ट्रिक सुनो मेरी, you can see the wide difference between the values, ठीक है ना, खूब ज़्यादा डिफरेंस है बेटा, एक थ्री फोर्टी टू किलो जूल है, एक to sixty nine kilo joule है। सर नेगेटिव साइन से भी कर सकते हैं, हाँ कर सकते हो बेटा, ठीक है। तो इतना ज़्यादा डिफरेंस है बेटा, तो हमें तो रफ कैलकुलेशन करनी है। सबसे पहले जो उड़ा सकते हैं, ये तीन हो गया बेटा, ये पाँच हो गया, इसको भी रफली तीन सौ लो, इसको भी रफली तीन सौ लो, किलो जूल के लिए तीन जीरो और हटाओ। अब तीन से एक तीन गया, इस तीन से ये दस गया बेटा, दस इंटू पॉइंट सेवन सात हो गया, सात इंटू पाँच पैंतीस, आपका आंसर है thirty four point seven kilo joule पर। ये भी टफ क्वेश्चन है बेटा, अगर इस साल भी आया तो आप लोग जो मैं आपको सिखा चुका हूँ, आप में से भी कई बच्चे एग्जाम में आया तो वापस गलत करके आ जाएंगे, ध्यान देना, ठीक है। आप में से भी कई बच्चे गलत करके आ जाएंगे, ये मैं अभी से बता रहा हूँ, तो इसे ध्यान देना, अच्छा क्वेश्चन है। चलिए आइए, फिर मैकेनिज्म का एक क्वेश्चन आ गया जल्दी से बेटा, X two plus Y two gives two X Y. अब देखो फर्स्ट स्टेप फास्ट है, अगर फर्स्ट फास्ट है बेटा तो सेकंड ही स्लो होगी, कंफर्म है। और जब भी सेकंड स्टेप स्लो होगी तो आप जो रेट लॉ लिखोगे आर इक्वल्स टू के मैंने सब क्वेश्चन लिए हैं बेटा, है ना, के इंटू वाई टू, बट आपको मैंने बोल दिया अब आपको एक्स हटाना है बेटा। अब देखो उसने रिवर्सिबल नहीं दी है, मैंने बोल दिया था इसे रिवर्सिबल मानना पड़ेगा। अगर आप इसे रिवर्सिबल मानोगे, है ना, पहली बात तो ये एक्स टू होगा, ये भी गलत है। तो रिवर्सिबल अगर होगा बेटा तो इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का क्या एक्सप्रेशन लिखोगे, एक्स इंटू एक्स मतलब एक्स का स्क्वायर और नीचे क्या बेटा एक्स टू। अब हमें तो एक्स चाहिए बेटा, तो एक्स के लिए क्या करेंगे हम लोग, एक्स को क्या लिख सकते हैं बच्चा, के इक्विलिब्रियम इंटू एक्स टू, दोनों का अंडर रूट, और यहाँ पर हमने पुट कर दिया बेटा, तो हमारे लिए एक्स टू की पावर हो गई हाफ, वाई टू की पावर वन है, तो टोटल ऑर्डर हो गई one plus one by two that is three by two, और थ्री बाई टू का मतलब होता है वन पॉइंट फाइव। ठीक है जी, आंसर हो गया डी। ठीक है, अब first order reaction is specific reaction rate. Specific reaction rate मतलब रेट कांस्टेंट होता है बेटा, है ना, और यूनिट से भी देख सकते हो। How much time will it take for twenty gram of the reactant to reduce to five gram. बीस ग्राम से पाँच ग्राम होना बेटा, फर्स्ट ऑर्डर का क्वेश्चन तुरंत होना चाहिए। बीस से दस होना, है ना, बीस से दस होना मतलब टी हाफ में होगा, फिर दस से पाँच होना फिर टी हाफ में होगा, मतलब ये प्रोसेस टू टी हाफ में हो रही है बेटा, दो टी हाफ में हो रही है, और टी हाफ की वैल्यू कितनी होगी बच्चा, है ना, अगर के दस की पावर माइनस टू है, मैंने एल एन टू को पॉइंट सेवन लिया तो पॉइंट सेवन बाई टेन की पावर माइनस टू मतलब सत्तर, सत्तर का डबल एक सौ चालीस, मतलब हमारा आंसर हो गया बॉम्बे। तो फर्स्ट ऑर्डर का कोई भी क्वेश्चन बेटा अगर इससे फास्ट नहीं करा आपने तो डूब मरना, आप साफ साफ बोल रहा हूँ, बुरा मत मानना, तुरंत होना चाहिए, इतना ही फास्ट होना चाहिए। कभी भी हमें फर्स्ट ऑर्डर में K equals to one by T L N वाला फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं, ठीक है ना। अब आइए अगला क्वेश्चन बेटा इनिशियल रेट मेथड के ऊपर, और बड़ा क्वेश्चन, टफ क्वेश्चन, ये भी टफ है, देख के ही बच्चा डर जाए, बट इसको हम चुटकियों में करेंगे। मेरी ट्रिक समझो, ये रिएक्शन दी है, काइनेटिक डाटा दिया है बेटा, ये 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 एसीटोन का, बी आर टू का, एच प्लस का इनिशियल रेट। अब हमें ऑर्डर निकालनी है ना। देखो अगर मैं फर्स्ट और सेकंड एक्सपेरिमेंट को उठाऊं, acetone constant, B R two double और एच प्लस भी डबल, ठीक है, बट रेट में नो चेंज, रेट में नो चेंज, रेट में नो चेंज। क्या आ रही मेरी बात सभी को समझ में? बी आर एसीटोन का कंसंट्रेशन कांस्टेंट है, B R two double, H plus भी डबल, रेट में नो चेंज, मतलब जो बी आर टू के रिस्पेक्ट में ऑर्डर होगी बच्चा, है ना, वही एच प्लस के रिस्पेक्ट में ऑर्डर होगी, है ना, बट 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 उसने रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ किसको दे दिया बेटा, बी आर टू, बट दोनों एक दूसरे के क्या होंगे बेटा, इन्वर्स, एक की पावर प्लस होगी तो दूसरे की पावर माइनस होगी। क्या आ रही मेरी बात समझ में? ठीक है, अगर क्वेश्चन का डाटा सही है तो उन्होंने डाटा गड़बड़ कर दिया तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ बेटा, है ना। फिर अगर हम देखते हैं बेटा किसको, Point zero five, point zero five, ये डाटा गड़बड़ है बेटा, मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, है ना, because for three reactants we should have four experiment. तीन रिएक्टेंट जब भी होते हैं तो मैं क्षमा चाहूँगा, फोर एक्सपेरिमेंट होने चाहिए तब ये होता, क्योंकि यहाँ से कोई भी रेट लो आपका मैच नहीं होगा। मैं देख के ही समझ गया हूँ ये आंसर गलत छप गया है। ट्वेंटी टू का आंसर सी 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 कहाँ से होगा बेटा, C C C, B R two और एच प्लस का स्क्वायर, इसकी भी कंसंट्रेशन डबल, इसकी भी डबल। आप अगर बोल रहे हो बी आर टू की पावर वन, तो बी आर टू का कंसंट्रेशन डबल होने पर रेट डबल होनी चाहिए, यहाँ पर डबल होने पर रेट फोर टाइम्स बढ़नी चाहिए थी, मतलब टोटल रेट एट टाइम्स बढ़नी चाहिए थी, जबकि रेट में कोई भी चेंज नहीं है। तो क्वेश्चन का डाटा गलत आ गया है, अभी मैं राइट नाउ कुछ नहीं कर सकता हूँ, ठीक है, आप इसे सही देख लेना, एक बार करेंगे, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं अभी फिर बेटा। Rate of a first order reaction is point zero four mole per litre पर दस सेकेंड पे और इतनी ट्वेंटी सेकेंड पे after initiation of the reaction, the half life period of the reaction. ये अच्छा क्वेश्चन है बेटा, है ना, क्योंकि इसमें T equals to one by K L N of A naught by A T use होगा। और सर ये कैसे यूज़ होगा, ये आपका जेई का पुराना टफ क्वेश्चन है जो आपकी मेडिकल एग्जाम वाले ने रिपीट कर रहा है ना। इसमें आपको दो इक्वेशन बनानी पड़ेगी, मैं बेटा मैं हिंट दे दे रहा हूँ। एक बार टाइम को रखोगे दस, one by K L N of, L N of, ठीक है ना। अब उसने रेट बोली है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की पॉइंट जीरो फोर है बच्चा, क्या आ रही है मेरी बात समझ में, ठीक है ना। मतलब आपको R equals to K into A जो है, पहले तो इससे चलोगे बेटा, ठीक है ना। ये मतलब इसको मैंने लिख दिया है, हमें इसको सॉरी हमें इसको लिखने की भी ज़रूरत नहीं है, पहले मैं हटाऊं तो इस फॉर्मूले से ये हमारा हो जाएगा क्या बच्चा, है ना, T one T two minus T one equals to one by K L N के अंदर बेटा A one by A two, ठीक है। और A one by A two is nothing but ratio of rate, वो अंदर आएगा, T two minus T one दस है तो उससे के निकलेगा आपका। टफ क्वेश्चन है, जेई का पुराना क्वेश्चन है, सॉल्व करना है ना। मैं प्रेशर वाला एक क्वेश्चन चाह रहा हूँ वो आ जाए। चलो ये तो सिंपल है। Plot of concentration of the reactant versus time for a reaction is straight line with negative slope, the reaction is, है ना। ऐसी रिएक्शन बेटा हमेशा कौन से ऑर्डर की है, क्या बोल रहे हो बेटा, आ रही है सर, करण सिंह आ रहा है, मतलब मैं समझा नहीं बेटा, है ना। तो ये रिएक्शन कौन से ऑर्डर की होगी बेटा, जीरो ऑर्डर की रिएक्शन होगी, ठीक है जी। चलिए ये देखिए, ये जल्दी से हो जाएगा आपका। For the reaction A plus B gives product, it is observed that on doubling the initial concentration of A only, rate of reaction is also double. ये डबल होने पर डबल ए के रिस्पेक्ट में ऑर्डर हो गई वन।
On doubling the initial concentration of both A and B there is a change by factor of आठ। ए का डबल होने पर डबल हुई बेटा, मतलब जो एक्स्ट्रा फोर चेंज हो रहा है वो किसकी वजह से आ रहा है बेटा, बी की वजह से, मतलब बी के रिस्पेक्ट में ऑर्डर टू होनी चाहिए। तो सीधे सीधे हमारा आंसर हो गया rate equals to K A into B का स्क्वायर, ठीक है। ये हो गया आपका आंसर इसका कौन सा, ठीक है, बॉम्बे, ठीक। चलिए तो अब ये बेटा दस क्वेश्चन बच रहे हैं। एक बच्चे का बेटा वो प्रेशर वाला क्वेश्चन नहीं आया, मैं उसे बता के जाना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो ये आप खुद करना, इसके आंसर्स मैंने दे दिए हैं, एसिडिक है ये रहा, है ना। मैं एक क्वेश्चन जरूर से आ रहा था क्योंकि उस बच्चे ने किसी ने पूछा था, मुझे नाम नहीं याद है, कि सर हमें इस तरह के क्वेश्चन में दिक्कत होती, तो मैंने डाला था बेटा, मैंने हर क्वेश्चन को कवर करने की कोशिश करी है। तो ये मैं लास्ट क्वेश्चन डिस्कस कर ले रहा हूँ बेटा, बाकी आठ नौ क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करना, वो ना हो आप इटूस ऐप पे डाउट पूछना, मैं जवाब दूंगा आपको, उसकी चिंता न करो, है ना। In a homogeneous reaction this initial pressure was P naught and after time t it is P, expression of rate constant K in terms of P naught, P and T, है ना। तो देखो इनमें बिल्कुल नहीं घबराना है बेटा, ये टफ क्वेश्चन है, ये तो मैं पहले ही बता दूं, और आ भी सकता है बेटा, तो इसलिए मैं पता होना चाहिए लॉजिक। तो A gives B plus C plus D, ठीक है। अब इसमें हमने टी इक्वल टू जीरो पर बच्चा है ना मान लिया इसका प्रेशर है कितना बेटा, पी वन। अभी मैंने माना है पी वन, आप बोलोगे सर पी नॉट दिया हुआ है, वो बाद में लिंक करेंगे, ठीक है। और टी इक्वल टू टी पर बेटा जैसे आप मोल कॉन्सेप्ट हमने पहला चैप्टर करा था, जैसे लिखते हो वैसे लिखो। टी इक्वल टू टी पर इसे हम लिखेंगे पी वन माइनस क्या बच्चा पी टू, ठीक है ना। तो ये भी पी टू, ये भी पी टू और ये भी पी टू, ठीक है, क्योंकि सबका कोएफिशिएंट वन इज टू वन है। अब हम देखें टी इक्वल टू जीरो पर टोटल प्रेशर कितना हो गया बच्चा, पी वन सभी का सम, और टी इक्वल्स टू टी पर टोटल प्रेशर सभी का sum P one minus P two plus P two plus P two plus P two, मतलब P one plus two P two, ठीक है। हमारे लिए फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स जो फॉलो कर रहा है बच्चा ए कर रहा है, तो हमने जो यहाँ माना है बच्चा K equals to one by T L N, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें सुनना बेटा, जो आपने यहाँ माना है एल एन के अंदर वही आएगा, ए का इनिशियल और ए का ही फाइनल। तो ऊपर पी वन नीचे P one minus P two. But क्या हमें पी वन और पी टू क्वेश्चन में गिवन है? नहीं। तो आपको क्या करना पड़ेगा बच्चा, आपको पी वन और पी टू को पी नॉट और पी के टर्म्स में लाना पड़ेगा। वो कैसे लाएंगे, उसने इनिशियल प्रेशर बोला है बेटा कितना, पी नॉट, तो पी वन हो गया पी नॉट, तो यहाँ पर तो अंदर हमने है ना पी नॉट लिख दिया, ठीक है जी, माइनस बेटा पी टू। अब पी वन टोटल प्रेशर उसने बोला टाइम टी पर पी है, तो पी वन की जगह अगर मैंने पी नॉट लिखा है तो पी टू की वैल्यू कितनी हो गई बच्चा, P minus P naught by two. तो इस पी टू की जगह मैंने लिख दिया P minus P naught by two, और अब अगर इसे आप सॉल्व करते हो ये टू नीचे से ऊपर पहुंचा, मतलब टू पी नॉट, नीचे ये two P naught minus P और minus minus plus P naught, मतलब three P naught minus P, log के अंदर आना चाहिए two P naught upon three P naught minus P, log के अंदर आना चाहिए two P naught upon three P naught minus P, तो इसलिए हमारा आंसर कौन सा करेक्ट हो रहा बच्चा, ए वाला, ठीक है ना, ए आपका आंसर है। और ये टफ क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है बेटा। तो इसमें वो चाहता बेटा तो टी इक्वल टू इन्फिनिटी भी डाल सकता था, है ना। कोई बच्चा बार बार पूछ रहा है इन्फिनिटी डालता तो इन्फिनिटी का मतलब क्या है बेटा, theoretical life time first order reaction का इन्फाइनाइट होता है, ए खत्म हो जाता जीरो, ये तब हो जाता पी वन, ये भी पी वन, ये ये भी आपका पी वन, फिर एक इक्वेशन और बन सकती थी, ठीक है जी। चलिए तो अब बेटा मैं सेशन को रोक रहा हूँ यहीं पर। आपको जो भी डाउट अभी भी हो बेटा मेरी तरफ से आप वेलकम हो, यूट्यूब ऐप पे आप मेरे से डाउट पूछिए, मैं जवाब देने में बिल्कुल ठीक है ना। थोड़ा लेट हो जाए वो अलग बात है बेटा, हम शाम को नॉर्मली खोलते हैं, बट कभी बिजी होते तो आज नहीं खोला तो कल तक तो आपको दे ही दूंगा, ठीक है। चलिए तो अब हम मिलते हैं बेटा नेक्स्ट सेशन में, टिल then bye bye.